Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the Daily Hindu News and Editorial Analysis of 4th of February 2023. तो गाइस आज है तारीख 4 February 2023 और है सैटरडे। देखेंगे आज के The Hindu कंप्लीट Newspaper को। कंप्लीट Newspaper को एनालाइज करेंगे, बट लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोगों को इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलीग्राम, देन उसके बाद जाके सर्च बॉक्स में टाइप करना Deepak Yadav education UPSC. As you can see guys, आप लोगों को ये वाला चैनल मिल जाएगा, इस पर क्लिक करना और जाकर इस चैनल को ज्वाइन कर लेना। ज्वाइन करने से फ़ायदा क्या होगा, यहाँ पर डेली बेसिस पर लेक्चर का पीडीएफ मिल जाता है, डेली करंट अफेयर के वीडियो का पीडीएफ मिल जाता है और डेली बेसिस पर बहुत सारे डिजिटल नोट्स मिल जाते हैं। नाउ बढ़ते हैं आगे। आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह हम लोग अपने लेक्चर को एक मैप के क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करेंगे। तो आज आप सभी लोग को मैप में जाकर देखना है मालावी को, काफ़ी चर्चा में है तो इसको अच्छे से मैप में देखना है। देन उसके बाद आकर नीचे कमेंट सेक्शन में टाइप करना, जिससे कि आप लोग इसको लंबे समय तक याद रख पाओगे। साथ ही साथ एक क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जो कि UPSC प्रीवियस ईयर साल 2019 के प्रीलिम्स में पूछा गया था। डेली बेसिस पर हम लोग यहाँ पर एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को भी सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन क्या बोलता है, Building Kalyan Mandapas was a notable feature in the temple construction in the kingdom of। मतलब क्या है, मैं आपको थोड़ा सा हिंदी में भी बता देता हूँ। देखो, इतिहास जब आप देखते हो तो अलग अलग किंगडम्स आए और अलग अलग साम्राज्यों के समय पर अलग अलग तरीके से टेम्पल का कंस्ट्रक्शन किया गया है ना। आपने देखा होगा अलग अलग स्टाइल्स के जो टेम्पल्स हैं वो बनवाए जा रहे थे, तो उनके अंदर बहुत सारे अलग अलग फीचर्स हुआ करते थे। जैसे यहाँ पे आपने देखा होगा टेम्पल्स के अंदर में गोपुरम, शिखर, इस प्रकार की चीज़ें नज़र आती होंगी। तो उसी के बेसिस पर क्वेश्चन यह है कि जो कल्याण मंडप है ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट फीचर था टेम्पल कंस्ट्रक्शन का, लेकिन कौन से किंगडम के समय पर था ये आपको बताना है। कौन से किंगडम के अंडर में ये एक बहुत बेहतरीन फीचर हुआ करता था। Option A Chalukya kingdom, option B Chandela kingdom, option C Rashtrakuta kingdom या फिर ऑप्शन डी विजयनगरा किंगडम। तो इसका सही आंसर आप सभी को नीचे कमेंट सेक्शन में देना है। एटलीस्ट सभी को इसमें पार्टिसिपेट करना है, जैसे मैं आप लोगों से डेली बेसिस पर बोलता हूँ। बाय द वे, इसका जो करेक्ट आंसर है वो मैंने आपको टेलीग्राम पर प्रोवाइड करवा दिया है, वहाँ से भी चेकआउट कर सकते हो। और अगर वहाँ पर आंसर नहीं मिलता है तो भी कोई परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, वीडियो के लास्ट में इसके करेक्ट आंसर का डिस्कशन हम लोग करेंगे। तो चलो शुभारंभ करते हैं और चलते हैं सबसे पहले थंबनेल वाले इंपॉर्टेंट आर्टिकल की तरफ। तो दोस्तों, ऑस्ट्रेलिया ने एक बहुत बड़ा अनाउंसमेंट किया है। इनके सेंट्रल बैंक ने मेंशन किया है कि अब से इनकी जो करेंसी नोट होते हैं उसके ऊपर कोई भी क्वीन और किंग का पिक्चर नहीं होगा। देखो, मैं आपको बता दूं, एक समय था ऐसा जब ब्रिटिश एम्पायर पूरी तरह से दुनिया भर में फैला हुआ था। ये आप देख पाओगे ब्रिटिश एम्पायर नाइनटीन ट्वेंटीज़ के समय का, 1920 में इस प्रकार से ब्रिटिशर्स ने अलग अलग जगह पर कब्जा कर रखा था। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे इंडिया हो गया और इधर यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया हो गया। ऑस्ट्रेलिया को भी पूरी तरह से यहाँ पर कब्जा रखा था। आज के समय पर देखोगे यानी करंट सिनेरियो में 2023 में तो यहाँ पर यूके इतना सा सिमट कर रह गया है।
बट नाइनटीन ट्वेंटीज़ में ये एम्पायर काफ़ी बड़ा हुआ करता था। अब धीरे धीरे यहाँ पर काफ़ी सारे जो कंट्रीज़ है वो आज़ाद होना स्टार्ट हुई और आप देख पाओगे एक समय पर ये जो सारी कंट्रीज़ है वो आज़ाद हो जाती हैं और आज के समय पर यूके कितना सा रह जाता है वो मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले दिखाया। लेकिन फॉर एग्जांपल हमारे देश की आज़ादी के बाद में आपको पता होगा हमने पूरा स्ट्रक्चर चेंज कर दिया। स्ट्रक्चर चेंज करने के बेसिस पर अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे ना हमारे देश में एक प्राइम मिनिस्टर का पद भी देखने को मिलता है और साथ ही साथ में प्रेसिडेंट का पद भी देखने को मिलता है, यानी राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री दोनों पद आपको हमारे देश में मिल, देखने को मिलेंगे। लेकिन ऑस्ट्रेलिया के अंदर में केवल और केवल प्राइम मिनिस्टर का पोस्ट आपको देखने को मिलेगा, यहाँ पर कोई भी प्रेसिडेंट का पोस्ट आज के समय में नहीं है। तो फिर ऑस्ट्रेलिया की साइड से दो अनाउंसमेंट यहाँ पर निकल कर आते हैं। नंबर वन अनाउंसमेंट यहाँ पर क्या है कि अब से यहाँ पर बहुत जल्द ही एक प्रेसिडेंट का पोस्ट भी ये लोग लेकर आएंगे, यानी प्राइम मिनिस्टर के साथ साथ ऑस्ट्रेलिया में एक प्रेसिडेंट भी हुआ करेंगे। दूसरा यहाँ पर इन्होंने बोला है कि जो इनकी करेंसी नोट्स हैं वहाँ पर अभी भी जो ये इंग्लैंड की रॉयल फैमिली है, यहाँ पे जो किंग और क्वीन बनते रहते हैं उनका पिक्चर यहाँ पे इन नोट्स के ऊपर चलता है। तो इन्होंने बोला है कि अब से यहाँ पे कोई भी किंग और क्वीन का पिक्चर इनके करेंसी नोट के ऊपर नहीं होगा और जो ऑस्ट्रेलिया के हीरोज़ हैं उनका पिक्चर यहाँ पर ये अपने नोट पर मेंशन करेंगे। तो जैसे आप लोग यहाँ पर देख पा रहे होंगे कि वैसे तो इस टॉपिक के बारे में चर्चा ऑस्ट्रेलिया 2022 से ही कर रहा है, क्योंकि आपको पता होगा पिछले साल सितंबर के महीने में जो एलिजाबेथ टू हैं, इंग्लैंड की जो क्वीन थी, इनका देहांत हो गया था। उसके बाद यहाँ पर जो किंग है वो किंग चार्ल्स थ्री बनते हैं। तो पहले यहाँ पर इनका पिक्चर हुआ करता था नोट के ऊपर, खासकर ऑस्ट्रेलिया की करेंसी के ऊपर, है ना। फिर यहाँ पर इनका पिक्चर अपडेट हो रहा है तो उसी के बेसिस पर ऑस्ट्रेलिया बोलता है कि अब से हम लोग यहाँ पर इनका पिक्चर नहीं रखेंगे, ऑस्ट्रेलिया के हीरोज़ का पिक्चर रखने वाले हैं। ये आप देखोगे इस टॉपिक पर ढेर सारे न्यूज़ आर्टिकल जो है ना वो पब्लिश हुए हैं पिछले दो दिनों के अंदर में, जैसा आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे स्क्रीन के ऊपर में, ठीक है। Australia will replace Queen Elizabeth image on five dollar bank note. इस प्रकार से ढेर सारे news article, even the Hindu ने भी यहाँ पर इसके ऊपर चर्चा की है। Australia will remove King Charles three British monarchy from bank notes, यहाँ पे देख पा रहे होंगे। अगर आप यहाँ पर नोट्स देखोगे ऑस्ट्रेलिया के तो इस प्रकार से ये पाँच डॉलर का आपको नोट दिखाई पड़ेगा। यहाँ पर ये किंग क्वीन एलिजाबेथ का जो पिक्चर है वो आपको नज़र आएगा, है ना, ये आपको दिख रहा होगा। इस प्रकार से यहाँ पर एक और आपको नोट देखने को मिलेगा जहाँ पर किंग चार्ल्स थ्री का पिक्चर देखने को मिलेगा। तो इन्हीं को यहाँ पे रिमूव करने के बारे में चर्चा की जा रही है। आई होप आपको इसके बारे में अच्छे से क्लैरिटी मिल चुकी है। नाउ नेक्स्ट आर्टिकल पर आते हैं। अगला आर्टिकल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। इस आर्टिकल को आप लोग जीएस पेपर नंबर टू इंडियन पॉलिटी से लिंक कर पाओगे। क्या बात की जा रही है, हमारी केंद्र सरकार ने बोला है कि जो पाँच जजेस हैं जिनको कॉलेजियम सिस्टम के थ्रू पिक किया गया है यानी चूज़ किया गया है, उन पांच जजेस को जल्दी से ही पोस्ट किया जाएगा, अपनी पोस्ट पर बैठाया जाएगा। देखो मैं आपको एक मैटर समझाऊंगा आज, बहुत ज़्यादा रेलिवेंट है, बहुत दिन हो गए डिस्कस करे हुए। एक मैटर यहाँ पर बहुत ज़्यादा चर्चा में है जिसको हम लोग यहाँ पर नाम दे रहे हैं क्या, N J A C versus collegium system, जैसा आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे। तो इन दोनों टॉपिक को तो हम समझेंगे, एन जे ए सी क्या है, कॉलेजियम सिस्टम क्या है, आखिरकार कोर्ट और गवर्नमेंट के बीच में किस चीज़ को लेकर ये कंट्रोवर्सी चल रही है वो भी हम समझेंगे। लेकिन उससे पहले एक बात को यहाँ पर यह समझना, सुप्रीम कोर्ट ने ना कुछ जजेस का अपॉइंटमेंट करने के लिए एक कॉलेजियम सिस्टम को बैठाया था। कॉलेजियम सिस्टम आपको पता है क्या होता है, इसके अंदर पांच मेंबर्स होते हैं। एक तो होते हैं हमारे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया और चार होते हैं हमारे सीनियर मोस्ट जजेस, ठीक है। तो ये पांच लोगों का पूरा का पूरा ग्रुप है। इनका काम क्या है, इनका काम है आगे जजेस को अपॉइंट करना, ठीक है ना। तो जजेस का अपॉइंटमेंट, उनका ट्रांसफ़र, सुप्रीम कोर्ट के जो भी जजेस होते हैं उनका अपॉइंटमेंट ट्रांसफ़र का सारा काम इस कॉलेजियम सिस्टम के पास में होता है। बट हुआ क्या, रिसेंटली कॉलेजियम सिस्टम ने लगभग पांच जजेस के जो नाम है वो चूज़ किए थे, उनको यहाँ पर अपनी जज की पोस्ट पर बैठाना था। लेकिन आपको पता होगा at the last collegium system बस क्या करता है, कंसल्टेशन करता है, बातचीत करके यहाँ पर ये बताता है कि हाँ ये जज पोस्ट पर आना चाहिए। लेकिन उसके बाद फाइनल अप्रूवल देने का काम किसका है, हमारी सरकार का, खासकर प्रेसिडेंट लास्ट में साइन करके यहाँ पर उसको अप्रूवल देते हैं। तो वो मामला अभी तक अटका हुआ था, ऐसा यहाँ पर बोला जा रहा है। हालांकि यहाँ पर कॉलेजियम सिस्टम ने तेरह दिसंबर 2022 में, ध्यान रखना तेरह दिसंबर 2022 में ही इन पांच जजेस का जो नाम है वो अनाउंस कर दिया था और बोला था टॉप कोर्ट के अंदर इनको अपॉइंट किया जाएगा। बट होता यहाँ पर यह है कि सरकार ने इस मुद्दे को अभी तक रोक रखा था, अभी तक यहाँ पर अप्रूवल नहीं मिला था। नाउ फाइनली यहाँ पर बोला जा रहा है कि अब इसको, ये जो पूरा का पूरा मैटर है, ये जो अपॉइंटमेंट है वो पूरी तरह से तैयार हो जाएगा और आज जो है ये पूरा मामला क्लियर हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे प्रेसिडेंट के पास में ये सारा का सारा वारंट आज जाने वाला है। शाम शाम तक यहाँ पे प्रेसिडेंट के पास में पहुँच जाएगा, प्रेसिडेंट साइन करके यहाँ पर इसको अप्रूवल दे देंगे। तो वो चीज़ यहाँ पे चल रही है। लेकिन आप एक बात ये देख रहे होंगे, मैंने ये बोला था अभी कि पिछले महीने यानी सॉरी पिछले साल, साल 2022 में दिसंबर के महीने में ही सुप्रीम कोर्ट ने इसको अलाउ किया था। बट हुआ क्या, लगभग दो महीने होने वाला है, क्योंकि ये पिछले दिसंबर तेरह की बात की जा रही है। तो अभी तक इस मामले को लेकर यहाँ पर सुप्रीम हमारी केंद्र सरकार ने कुछ नहीं किया था। तो उसके पीछे का रीज़न है, रीज़न क्या है उसको समझने से पहले मैं आपको एक छोटा सा कॉन्सेप्ट और समझाता हूँ, और वो सिस्टम है कॉलेजियम का। देखो पहले आपको समझना होगा कि आज के समय में सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट में जजेस का अपॉइंटमेंट होता कैसे है, ये मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट है। आपने करंट इशू पढ़ लिया, ठीक है, यहीं से अगर क्वेश्चन आएगा एग्जामिनेशन में तो आपसे यहीं से पूछा जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे संविधान में आर्टिकल 124 क्लॉज 2 और आर्टिकल 217, इन दोनों आर्टिकल्स के बारे में ध्यान रखना। आर्टिकल 124 क्लॉज 2 किस चीज़ के बारे में बात करता है, सुप्रीम कोर्ट के अंदर जजेस के अपॉइंटमेंट के बारे में, और आर्टिकल 217 हाई कोर्ट के जजेस के अपॉइंटमेंट के बारे में बात करता है।
लेकिन एट द लास्ट ठीक है अपॉइंटमेंट हो जाएगा, लेकिन प्रेसिडेंट की बहुत ज़्यादा आवश्यकता पड़ती है यहाँ पर। प्रेसिडेंट पूरे कंसल्टेशन के बाद में लास्ट में उनके पास में ही अप्रूवल के लिए सारा मामला जाता है, वो ही लास्ट में यहाँ पर साइन करके इस चीज़ को आप कह सकते हो इम्प्लीमेंट करते हैं। उसके बाद जाकर वो जो जज है वो सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के अंदर बैठ पाता है। ठीक है, तो प्रेसिडेंट का भी एक महत्वपूर्ण रोल है। लेकिन एक बात और है जो कि बहुत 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 इंपॉर्टेंट है। चीज़ यह है कि ये तो चलो हमारे संविधान के अंदर मेंशन है, लेकिन कॉन्स्टिट्यूशन ने, हमारे संविधान ने कहीं पर भी प्रोसेस नहीं बताया है कि कैसे जजेस को अपॉइंट किया जाएगा। हालांकि ये तो पता है आर्टिकल 124 क्लॉज 2 और आर्टिकल 217 ये जजेस के अपॉइंटमेंट के बारे में बात करता है, लेकिन कोई भी हमारे पास में प्रोसेस अभी तक संविधान में नहीं है जिस प्रकार से यहाँ पर ये अपॉइंटमेंट्स किया जाए। तो ये प्रोसेस कैसे बना, फिर अपॉइंटमेंट कैसे होने लगा, आप कह रहे हो कॉलेजियम सिस्टम के बारे में, तो कॉलेजियम सिस्टम कैसे इवॉल्व हुआ। तो कॉलेजियम सिस्टम इवॉल्व होने के पीछे का एक बहुत बड़ी कहानी आपको देखने को मिलेगी। 1981 में इस कहानी की शुरुआत हो चुकी थी, फर्स्ट जज केस हुआ था। यहाँ पर क्या होता है, पहली बार सुप्रीम कोर्ट मेंशन करता है कि देखो सुप्रीम कोर्ट के अंदर और हाई कोर्ट के अंदर जो जजेस को अपॉइंटमेंट है उसके लिए एक कंसल्टेशन वर्ड है जो कि आर्टिकल 124 क्लॉज 2 के अंदर मेंशन किया गया। मैंने आपको पहले ही बताया था। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि जजेस का अपॉइंटमेंट होगा एक कंसल्टेशन के बेसिस पर और प्रेसिडेंट अपॉइंटमेंट करेंगे, लास्ट में साइन करेंगे, लेकिन कंसल्टेशन के बाद में, है ना, एक बातचीत हो जाएगी कि हाँ यही जज बनेंगे, उसके बाद में यहाँ पर इनको अपॉइंट किया जाएगा। तो इस चीज़ की जो शुरुआत है वो फर्स्ट जज केस 1981 से स्टार्ट होती है और यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट कंसल्टेशन यानी कि आपस में बातचीत करना स्टार्ट करता है। बातचीत करने के बाद में जजेस को अपॉइंट करना स्टार्ट किया जाता है। फिर उसके बाद में दूसरा जज केस आता है, सेकंड जज केस 1993। इसमें क्या होता है कि सुप्रीम कोर्ट पहले वाले जज केस को ओवर रूल करता है। ओवर रूल करते हुए यहाँ पर क्या बोलता है कि अब हम लोग यहाँ पर एक सिस्टम बना रहे हैं, कॉलेजियम सिस्टम। तो असल में कॉलेजियम सिस्टम का जन्म कब होता है, 1993 में सेकंड जज केस के समय पर। तो यहाँ पर जुडिशरी के पास में प्राइमेसी जाती है कि जुडिशरी यहाँ पे क्या कर सके, अपने यहाँ पर जजेस को अपॉइंट कर सके। तो कॉलेजियम सिस्टम आपको समझ में आ गया। लेकिन जब सेकंड जज केस आया था 1993 में, जब कॉलेजियम सिस्टम स्टार्ट हुआ था, तो उस समय पर इसके अंदर एकदम से पांच मेंबर्स नहीं थे। इसके अंदर केवल और केवल एक चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया हुआ करते थे, यानी सीजेआई हुआ करते थे, और हमारे दो सीनियर मोस्ट जजेस हुआ करते थे बस। यानी स्टार्टिंग में केवल और केवल तीन मेंबर्स हुआ करते थे कॉलेजियम सिस्टम में। लेकिन उसके बाद धीरे धीरे हमने देखा उन तीन मेंबर से काम नहीं बन पा रहा है। तो 1998 में यहाँ पर इसमें इस कॉलेजियम सिस्टम को एक्सपैंड कर दिया गया। सुप्रीम कोर्ट ने इस कॉलेजियम सिस्टम को बढ़ाकर पाँच मेंबर का बना दिया। तो एक तो यहाँ पे हो जाते हैं हमारे सीजीआई और हमारे चार सीनियर मोस्ट जजेस हो जाते हैं। तो ये आपको पांच टोटल मेंबर्स देखने को मिलेंगे जो कि आज के समय पर कॉलेजियम सिस्टम में काम करते हैं और ये जजेस मिलकर अपॉइंटमेंट करते हैं। सुप्रीम कोर्ट के जो भी यहाँ पे आप कह सकते हो जजेस होते हैं जितने, उनके अपॉइंटमेंट को लेकर काम हो गया, उनके ट्रांसफ़र को लेकर काम हो गया, वो कॉलेजियम सिस्टम का है। तो आज के समय पर करंट स्ट्रक्चर क्या है, तो मैं आपको समझा चुका हूँ सर। करंट स्ट्रक्चर में कॉलेजियम सिस्टम के अंदर में सीजीआई प्लस चार अलग जजेस, पांच मेंबर्स होते हैं। लेकिन हाई कोर्ट का कॉलेजियम अलग होता है।
ये जो मैं बात कर रहा हूँ कॉलेजियम की, वो अभी जो मैंने बात की है पूरे आर्टिकल में, वो सुप्रीम कोर्ट के कॉलेजियम की बात की है। हाई कोर्ट के अंदर जब जजेस का अपॉइंटमेंट होता है तो उसके लिए कॉलेजियम अलग होता है। उसके लिए जो कॉलेजियम बनता है वो सीजीआई और दो सीनियर मोस्ट जजेस ऑफ द सुप्रीम कोर्ट का बनता है। यानी कि हाई कोर्ट के कॉलेजियम में तीन लोग होते हैं और सुप्रीम कोर्ट के कॉलेजियम में टोटल पाँच लोग होते हैं। ठीक है, ये बात क्लियर हो गई। अब देखो हो क्या रहा है ना, पिछले कुछ समय से इस कॉलेजियम सिस्टम को लेकर काफ़ी क्रिटिसिज्म हो रहा है, इसकी आलोचना बहुत ज़्यादा हो रही है। वो कैसे, इस चीज़ को समझना। सरकार ने, इवन हमारी केंद्र सरकार ने इसकी आलोचना काफ़ी ज़्यादा की है। इन्होंने ये बोला कि कॉलेजियम सिस्टम में एक चीज़ आपने देखी होगी कि जितने भी यहाँ पर लोग हैं जो कि जजेस को अपॉइंटमेंट कर रहे हैं वो सब के सब जज हैं, खुद जज हैं वो, या तो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया हैं या वो जज हैं सुप्रीम कोर्ट के, यानी खुद जज आपस में मिलकर ही एक दूसरे जज को अपॉइंट कर रहे हैं। तो उसमें कैसी प्रॉब्लम आ सकती है? ओपेकनेस की, कोई ट्रांसपेरेंसी है नहीं, किसी को कुछ पता ही नहीं चल रहा है कि किस प्रकार से अपॉइंटमेंट हो रहा है। दूसरा, यहाँ पे नेपोटिज्म का स्कोप बढ़ सकता है, फेवरेटिज्म का स्कोप बढ़ सकता है। नेपोटिज्म मतलब जो इनके पसंदीदा लोग हैं, इनके घर के आसपास के लोग होंगे, यानी कि मतलब इनके रिलेटिव्स जो होंगे जो कि इसी फील्ड के अंदर हैं, ये उन्हीं को आगे बढ़ा सकते हैं, है ना। क्योंकि यहाँ पे जो इन्फॉर्मेशन है वो कोई ट्रांसपेरेंसी नहीं है, किसी को कुछ पता नहीं चल रहा है, तो अपने हिसाब से डिसाइड कर कर तो आगे यहाँ पर अपॉइंटमेंट करते हैं। तो पॉसिबिलिटी है, ऐसा बोला जाता है, इसकी आलोचना इस प्रकार से की जाती है कि पॉसिबिलिटी है यहाँ पर कि कहीं ना कहीं नेपोटिज्म जैसी चीज़ देखने को मिले। और साथ ही देखो नेपोटिज्म हर जगह होता है, तो नेपोटिज्म जैसी चीज़ देखने को मिले, फेवरेटिज्म जैसी चीज़ देखने को मिले, अपने मन पसंदीदा लोगों को यहाँ पर ये आगे बढ़ाते हुए चलें और जो और भी बहुत सारे काबिल लोग हों उनको चांस ना मिल पाए आगे आने का, है ना। तो इस प्रकार का जो क्रिटिसिज्म है वो कॉलेजियम सिस्टम को लेकर देखने को मिलता है। ठीक है, तो आप कहोगे चलो क्रिटिसिज्म हो भी गया तो क्या हो गया, कुछ हो गया क्या? क्रिटिसिज्म होगा, हर चीज़ का क्रिटिसिज्म होता है, ठीक है। लेकिन ये क्रिटिसिज्म बहुत बड़े लेवल पर हुआ, इतने बड़े लेवल पर हुआ कि सुप्रीम कोर्ट ने, सॉरी हमारी केंद्र सरकार ने एक कोशिश ये की कि हम कॉलेजियम सिस्टम को रिप्लेस कर देते हैं, कॉलेजियम सिस्टम की जगह एक नया सिस्टम लेकर आ जाते हैं। वो कौन सा सिस्टम होगा? वो होगा एनजेएसी। इसकी फुल फॉर्म है नेशनल जुडिशियल अपॉइंटमेंट कमीशन। ये यहाँ पर डिसाइड किया गया कोर्ट के थ्रू, ठीक है। ये जो सिस्टम है, भले इसमें फेवरेटिज्म नेपोटिज्म हो तो हटा देते हैं इसको, ऐसा सरकार ने सोचा, हटाकर एक नया सिस्टम लेकर आ जाते हैं एनजेएसी। और इसको लाने की पूरी तरह से सब कुछ रेडी भी कर दिया था। इवन आप देख पाओगे एनजेसी को बना भी लिया गया था, ये कमीशन बन गया था। नाइन्टी नाइन्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट होता है 2014 में। 2014 में हम ये कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट पास करते हैं, यानी हमारे संविधान के अंदर एक संशोधन करते हैं। अमेंडमेंट मतलब चेंज करना, संशोधन करना। तो निन्यानवेवा अमेंडमेंट किया जाता है 2014 के अंदर में, और उसके बेसिस पर NJAC national judicial appointment commission को बना लिया जाता है, एस्टेब्लिश कर लिया जाता है। बट होता क्या है कि उसके कुछ टाइम बाद एनजेएसी को सुप्रीम कोर्ट ख़त्म कर देता है, स्ट्रक डाउन कर देता है। सुप्रीम कोर्ट बोलता है कि ये बिल्कुल गलत है, क्योंकि कहीं ना कहीं हमारे संविधान में सबकी पावर्स को सेपरेट रखा गया है और अगर यहाँ पर इस प्रकार से एनजेसी को बनाया जाता है तो इससे जुडिशरी की जो इंडिपेंडेंसी है वो खतरे में है। जो आज के समय पर जुडिशरी इंडिपेंडेंट है ना, किसी के ऊपर निर्भर नहीं, अपने हिसाब से डिसीजन लेती है, वो यहाँ पे ख़त्म हो जाएगा। तो कहोगे ऐसा क्यों? अच्छा एनजेसी में कुछ ऐसा था क्या? हाँ, अब मैं आपको समझाता हूँ एनजेसी में क्या था। तो आपने यहाँ पर ये समझा कॉलेजियम सिस्टम क्या था, ये है ना, ये बिल्कुल क्लियर हो गया है आपको, संविधान में कहाँ कहाँ पर मेंशन है इसके बारे में चर्चा हो गई है। अब थोड़ा एनजेसी के बारे में जानो। तो एनजेसी में मैंने आपको बता दिया 2014 में यहाँ पर एक ninety nine constitution amendment act pass करते हैं और एनजेसी हम बना लेते हैं। इसके अंदर कितने लोग रखने की मांग की गई थी? इसमें बोला गया था कि चलो सीजीआई यानी चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया भी होंगे, दो जजेस होंगे सुप्रीम कोर्ट के सीनियर वाले, लेकिन इसके साथ साथ लॉ मिनिस्टर भी होंगे। हमारे जो लॉ मिनिस्टर हैं ना वो भी होंगे, जैसे आज के समय पर किरेन रिजिजू जी हैं। देन उसके बाद में कुछ और पर्सनस होंगे, प्राइम मिनिस्टर होंगे, यानी कि जो हमारी केंद्र सरकार है, हमारी जो सेंट्रल गवर्नमेंट है, उसके भी कुछ मिनिस्टर्स इस बॉडी के अंदर रखे जाएंगे। तो मतलब पहले जो सारा काम कॉलेजियम सिस्टम के पास में था, यानी कि जो केवल और केवल जजेस ही बैठकर कंसल्टेशन कर कर अपॉइंटमेंट कर रहे थे, उस चीज़ को ख़त्म करके 2014 में सरकार ने एनजेसी को बनाने की कोशिश की, इसको एस्टेब्लिश कर दिया, बोला इसमें हमारी केंद्र सरकार का रोल भी रहेगा। लेकिन अब क्या होता है, सुप्रीम कोर्ट ने इस एनजेसी को स्ट्रक डाउन कर दिया, इस अमेंडमेंट एक्ट को स्ट्रक डाउन कर दिया, खारिज कर दिया और बोल दिया ऐसा आप नहीं कर सकते क्योंकि जजेस को इंडिपेंडेंट रहना ज़रूरी है और इससे जुडिशरी की जो इंडिपेंडेंसी है वो खतरे में है, क्योंकि यहाँ पर केंद्र सरकार का रोल आ जाएगा, केंद्र सरकार अपने हिसाब से जजेस को बैठा सकेगी वहाँ पर, है ना। केंद्र सरकार अपॉइंट करे जजेस को, तो वो जजेस भी केंद्र सरकार के फेवर में ही काम करेंगे, ऐसी भी पॉसिबिलिटी है। तो अगेन यहाँ पर भी प्रॉब्लम है। तो इससे अच्छा कॉलेजियम सिस्टम बेहतर है और जजेस की इंडिपेंडेंसी भी यहाँ पर बनी रहेगी। आई होप आपको यहाँ पर ये पूरा का पूरा जो मैटर है वो क्लियर हो चुका है, क्या पूरा का पूरा इशू पिछले कुछ समय पर चल रहा था जिसकी वजह से मामला अटका अटका पड़ रहा था। बट अभी के समय पर कुछ जजेस हैं जिनकी पोस्ट को अप्रूवल मिल चुका है और वो आप कह सकते हो जल्दी अपनी पोस्ट पर बैठ जाएंगे। ठीक है, बात क्लियर हो गई। ये दो पिक्चर में मज़ा आ गया, समझ में आ गया पूरा आर्टिकल। दूसरा, ये जो आर्टिकल का पूरा का पूरा लिखित में अगर आपको लिखना है, नोट्स बनाना है ना इसके, तो वो जो नोट्स हैं वो सब मैंने आपको प्रोवाइड करवा दिए इस छोटे से पॉइंट के अंदर में। यहाँ पर इसको ओपन करोगे तो यहाँ पे आपको इस प्रकार से कॉलेजियम सिस्टम के बारे में सारे के सारे पॉइंट्स मिल जाएंगे। हाई कोर्ट का कॉलेजियम, सुप्रीम कोर्ट का कॉलेजियम, हमारे संविधान में कहाँ कहाँ पर चर्चा की गई है, ये सब कुछ मैंने यहाँ पर मेंशन कर रखा है। ठीक है ना, बात क्लियर हो गई। तो इतनी बातें यहाँ पर ध्यान में रखना दोस्त। और आज का जो पीडीएफ मैं आपको दूंगा ना, उसमें आपको ज़्यादा परेशानी नहीं होगी। वैसे रोज़ाना के बेसिस पर काफ़ी सारे लोगों को परेशानी होती थी कि सर हम लोग यहाँ पर ये जो इन्फॉर्मेशन आप बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन देते हो वो नहीं ले पाते हैं, वो नहीं निकाल पाते हैं। तो आज मैंने पीडीएफ के अंदर जो पहली स्लाइड है जैसे मैंने पीडीएफ में पहले हम थंबनेल लगाते हैं ना, उसके बाद इंस्टाग्राम का पोस्ट, उसके बाद यहाँ पर जो थर्ड स्लाइड होगा उस थर्ड स्लाइड पर मैंने मेंशन कर दिया कि आप कैसे ये इन्फॉर्मेशन को निकाल सकते हो, स्टार्ट कर सकते हो। वहाँ पे सब कुछ मेंशन कर दिया कि उसके लिए क्या ऐप डाउनलोड करना है और कैसे कैसे ओपन करना है। तो अब यहाँ पर कोई जिसको कुछ भी नहीं पता है, पहली बार यहाँ पे वीडियो को देख रहा है और उसको बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन चाहिए, तो वो सब कुछ उस पीडीएफ में अंदर मिल जाएगा, ठीक है ना। चलो आगे आते हैं। नाउ आगे बढ़ने से पहले मेक श्योर करना वीडियो पे जो लाइक का बटन है उसको प्रेस कर देना यार। एक छोटा सा हमारा टारगेट है, कितना टारगेट है, फाइव के प्लस लाइक्स का, इसको आप हाथों हाथ पहुंचा सकते हो। और अभी आपने ये बात सुनी है, फटाफट लाइक के बटन को प्रेस करो, इस टारगेट को अचीव करवाओ। साथ ही साथ मेरे साथ में इंस्टाग्राम पे कनेक्ट कर सकते हो। इंस्टाग्राम पे जाना, सर्च बॉक्स में लिखना Deepak Yadav Education, आपको ये प्रोफाइल मिलेगा। ग्यारह हज़ार से ज़्यादा लोग मेरे साथ में जुड़े हुए हैं, आप भी जाकर मेरे साथ में पर्सनली जुड़ सकते हो। नाउ आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। आप नीचे आओगे तो एक छोटा सा आर्टिकल देखने को मिलेगा और वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। देखो कल यहाँ पे क्या हुआ था ना, कल के The Hindu के लेक्चर में मैंने दो तीन आर्टिकल अलग अलग Newspaper से डिस्कस कर दिए थे, है ना। कल मैंने हिंदुस्तान टाइम्स का एक आर्टिकल डिस्कस किया था, आपको पता होगा यूथनेशिया के बारे में। कल का वीडियो जिसने देखा है पता होगा, हाँ मैंने डिस्कस किया था यूथनेशिया। वहाँ पे मैंने आपको एक्टिव यूथनेशिया और पैसिव यूथनेशिया क्या होता है वो मैंने आपको समझाया था। तो आज ये आर्टिकल The Hindu में आया है। कल मैंने बोला था कि कुछ कुछ आर्टिकल मैं दूसरे Newspaper के डिस्कस कर दिया करूँगा। नीचे कमेंट में एक दो मैंने देखे थे कमेंट जहाँ पे उन्होंने बोला कि सर The Hindu पे फोकस करो। देखो The Hindu पे फोकस कर रहे हैं हम, डोंट वरी, सब कुछ कवर कर रहे हैं, है ना, तो उसमें कोई परेशानी होगी नहीं। लेकिन जब कुछ अच्छा आर्टिकल लगेगा दूसरे Newspaper के अंदर तो उसको भी इंक्लूड कर लिया जाएगा। तो आप कल हमने डिस्कस कर लिया, आज वो The Hindu के अंदर आ गया है, ठीक है ना। तो यहाँ पे क्या मेंशन किया गया है कि जो पैसिव यूथनेशिया होता है, पैसिव यूथनेशिया क्या होता है अभी मैं आपको थोड़ा सा बता दूंगा। तो इसको लेकर जो पहले रूल्स एंड रेगुलेशंस थोड़े से डिफ़िकल्ट हुआ करते थे, उसको यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट ने ईजी कर दिया है, सुप्रीम कोर्ट ने इनको आसान कर दिया है, ठीक है। अब इस पूरे कॉन्टेक्स्ट को समझने से पहले आपको कुछ छोटी छोटी टर्म्स हैं उनके बारे में पता होना चाहिए। पहले मैं आपको एक पिक्चर दिखाता हूँ, सॉरी एक पिक्चर नहीं देखते, पहले कॉन्सेप्ट को क्लियर करते हैं कि ये पैसिव यूथनेशिया होता क्या है। देखो एक इंसान है जो कि काफ़ी सारी प्रॉब्लम से सफ़र कर रहा है, है ना, काफ़ी सारी यहाँ पर उसको बीमारी है सपोज़, और बीमारी की वजह से या फिर वो इंसान कोमा में है, वो वेंटिलेटर पर लेटा हुआ है। अब वो वेंटिलेटर पर लेटे लेटे काफ़ी समय हो गया, उसकी हेल्थ के अंदर कोई सुधार नहीं आया। तो यहाँ पे क्या हो सकता है, क्या उसको मरने देना चाहिए, छोड़ देना चाहिए, वेंटिलेटर पे से उसको हटा देना चाहिए? ऐसा कर सकते हैं क्या? हाँ, ऐसा कर सकते हैं। तो इसी चीज़ को यहाँ पर यूथनेशिया बोला जाता है कि जब एक इंसान खुद से यहाँ पर मरना चाहता हो, खुद से यहाँ पर मरना चाहता हो, जैसे यहाँ पर बोला जाता है ना आपके पास में राइट टू लाइफ आर्टिकल 21 आपको जीने का अधिकार देती है, वैसे यहाँ पर काफ़ी सारे देशों ने इसको एक दूसरे वे में भी इंप्लीमेंट कर रखा है कि आपको मरने का अधिकार भी है, राइट टू डाई भी है।
तो आप चाहते हो, काफ़ी परेशान हो चुके हो बीमारी से और बीमारी ठीक हो नहीं रही है, काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स हैं, तो यहाँ पर अपनी जान दे सकते हो, लेकिन वो तरीका अलग होगा। जैसे ये पैसिव यूथनेशिया है। पैसिव यूथनेशिया में क्या होता है कि उस व्यक्ति का ट्रीटमेंट चल रहा है, सपोज वो वेंटिलेटर पर लेटा हुआ है लंबे समय से, तो उसमें क्या करेंगे हम लोग, उसका जो ट्रीटमेंट है वो हटा देंगे। ट्रीटमेंट जो उसको मिल रहा है वो ट्रीटमेंट बंद कर दिया जाएगा। सपोज वेंटिलेटर पर लेटा रखा था, अब उसको वेंटिलेटर से हटा दिया जाएगा, तो कुछ टाइम में उसकी जान चली जाएगी। इसी को हम लोग बोलते हैं यहाँ पर पैसिव यूथनेशिया, यानी जो उसको ट्रीटमेंट दिया जा रहा है वो बंद कर दिया जाए, वो विड्रॉ कर लिया जाए, तो ये वो इंसान क्या हो जाएगा, उसकी जान चली जाएगी। लेकिन ये काम उसकी मर्ज़ी से किया जाएगा, ऐसे हम लोग ऐसे नहीं करने वाले, ठीक है ना। उसकी मर्ज़ी से वो एक तरीके से लिखित में देगा, उसकी एक लिविंग विल होगी, है ना, लिखित में देगा कि हाँ मैं ये है, मुझे प्रॉब्लम है और मैं यहाँ पर यूथनेशिया जो है लेना चाहता हूँ, तो इसके बेसिस पर यहाँ पर उसको मरने दिया जाएगा। तो यह है पैसिव यूथनेशिया। एक दूसरा प्रकार का यूथनेशिया होता है, वो है एक्टिव यूथनेशिया। एक्टिव यूथनेशिया के अंदर क्या होता है, एक इंसान अपनी पर्सनल लाइफ को बिल्कुल एंड करना चाहता है, तो उसके लिए उसको बाहर से एक जहर का इंजेक्शन दिया जाता है, एक लीथल इंजेक्शन दिया जाता है, टॉक्सिक इंजेक्शन। जैसे यहाँ पर उसको इंजेक्शन दिया जाएगा उसकी जान चली जाएगी, वो होता है एक्टिव यूथनेशिया। अब बहुत सारे देशों ने अलग से यहाँ पर दोनों को अलाउ कर रखा है, दोनों चीज़ें यहाँ पर उन देशों के अंदर अलाउ हैं, बट इंडिया के अंदर केवल और केवल पैसिव यूथनेशिया अलाउ है, एक्टिव नहीं, ध्यान रखना, केवल और केवल पैसिव वाला ही अलाउ किया गया है सुप्रीम कोर्ट के माध्यम से। सुप्रीम कोर्ट ने 2018 में ही इस पैसिव यूथनेशिया को अलाउ कर दिया था कि एक व्यक्ति का ट्रीटमेंट चल रहा है, उसके ट्रीटमेंट को बंद कर दिया जाए, ठीक है, बात क्लियर हुई। लेकिन अब क्या होता है, जो 2018 वाले रूल्स एंड रेगुलेशन हुआ करते थे उसमें बहुत सारी डिफ़िकल्टीज़ हैं, बहुत सारी परेशानियां पड़ती हैं, बहुत रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं, बहुत रिस्ट्रिक्शंस हैं। तो सुप्रीम कोर्ट ने उन्हीं रिस्ट्रिक्शंस को ईज़ कर दिया है, यानी कि अब उनको आसान कर दिया है। अब पैसिव यूथनेशिया लेना थोड़ा सा आसान हो जाएगा as compare to the previous time. ये यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट की साइड से स्टेटमेंट निकल कर आया है, ठीक है। अब इंडिया के अंदर यूथनेशिया को लेकर बात करें तो मैंने आपको बता दिया, एक लैंडमार्क जजमेंट आया था सुप्रीम कोर्ट का 2018 में। वहाँ पर इन्होंने मैटर कर बोल दिया था कि देखो ये एक लिविंग विल का मैटर है, एक इंसान है, चाहता है, उसकी इंटेंशन है मरना और उसका ट्रीटमेंट वगैरह लंबे समय से चल रहा है, तो वो अपने ट्रीटमेंट को मना कर सकता है, वो रिफ्यूज़ कर सकता है, है ना। और वो व्यक्ति एडल्ट होना चाहिए, 18 प्लस हो, उसका माइंड बिल्कुल कॉन्शियस हो और वो सही से अपनी पूरी मर्जी से उस ट्रीटमेंट को रिफ्यूज़ कर सकता है। तो इसके बेसिस पर यहाँ पर इसको हम क्या बोलेंगे, इसको बोलेंगे पैसिव यूथनेशिया। तो सुप्रीम कोर्ट ने 2018 में इसको अलाउ कर दिया था। अगर हम अलग-अलग देशों का सिनेरियो देखें कि अलग-अलग देशों में यूथनेशिया किस प्रकार से फॉलो किया जा रहा है, तो नेदरलैंड, लग्जमबर्ग, बेल्जियम, ये जो देश हैं ये दोनों ही यूथनेशिया को यानी एक्टिव और पैसिव दोनों को अलाउ करते हैं।
स्विट्ज़रलैंड ने यूथनेशिया को बैन कर रखा है, बट फिर भी बोला यह जाता है कि डॉक्टर्स और फिजिशियंस के सामने अगर वो असिस्ट करें तो अगेन यहाँ पर कोई व्यक्ति मर सकता है। लेकिन ओवरऑल अगर देखोगे तो स्विट्ज़रलैंड ने इसको बैन कर रखा है। देन बात करें कनाडा की, तो कनाडा ने यहाँ पर अभी अनाउंसमेंट किया था कुछ टाइम पहले ही कि ये यूथनेशिया को अलाउ करने वाला है मेंटली इल पेशेंट्स के लिए। तो 2023 मार्च के महीने से यानी आने वाले कुछ टाइम से ये कनाडा में ये लागू हो जाएगा। इस डिसीजन को लेकर काफ़ी बवाल मचा हुआ है, काफ़ी क्रिटिसाइज़ किया गया इस डिसीजन को, है ना। वो बात की बातें देखते हैं क्या होता है। फिर उसके बाद में यूएस की बात करें तो यूएस में आपको पता है यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका अलग अलग पचास राज्यों से मिलकर वो बना हुआ है, है ना। तो हर एक राज्य के अलग अलग कानून हैं, अलग अलग लॉज अपने हिसाब से फॉलो करते हैं। तो अलग अलग स्टेट्स में डिफरेंट डिफरेंट लॉज हैं रिगार्डिंग यूथनेशिया। यूथनेशिया कुछ राज्यों के अंदर अलाउ कर रखा है, लाइक वॉशिंगटन, ओरेगाना सॉरी ओरेगॉन और मोंटाना, यहाँ पर यूथनेशिया को अलाउ कर रखा है। बट इनके अलावा हमें नहीं पता, और दूसरे जो स्टेट्स हैं उन्होंने यहाँ पर इसको अलाउ नहीं कर रखा है। तो मैंने जैसे बताया अलग अलग स्टेट्स अपने हिसाब से लॉज को बनाते हैं, तो उस हिसाब से कुछ में लागू है कुछ में नहीं लागू है। बट अभी आर्टिकल समाप्त नहीं हुआ है, अभी मेन चीज़ रह गई है कि सुप्रीम कोर्ट ने रूल्स एंड रेगुलेशन आसान कर दिए हैं, तो वो क्या है, पहले क्या हुआ करते थे और अब क्या है, ये पता होना चाहिए। तो उनको पढ़ने के लिए आप यहाँ पर एक बार ये वाला पिक्चर को देख सकते हो। अब यहाँ पे चीज़ें बिल्कुल आसानी से क्लियर हो जाएंगी। देखो पहले यहाँ पर लिखा होगा अर्लियर और ये लिखा है नाउ, यानी कि पहले क्या सिस्टम हुआ करता था और अब क्या सिस्टम है। पहले क्या हुआ करता था कि अगर किसी को पैसिव यूथनेशिया चाहिए तो उसके लिए एक प्राइमरी बोर्ड ऑफ डॉक्टर्स बैठता था, यानी डॉक्टर्स का पूरा बोर्ड बैठेगा जिसमें चार एक्सपर्ट डॉक्टर्स होंगे, general medicine, cardiology, neurology, nephrology, psychiatry के। और ओवरऑल इन चारों डॉक्टर्स का जो एक्सपीरियंस है वो 20 साल होना चाहिए। ये बात यहाँ पर पहले वाले लॉज के अंदर मेंशन की गई थी। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने अब इन ये जो लॉज थे काफ़ी डिफिकल्ट थे, क्योंकि चार डॉक्टर मिल पाना और 20 साल के एक्सपीरियंस के मिल पाना काफ़ी मुश्किल था, तो अब इसको आसान कर दिया। इन्होंने ये बोला कि अब जो डॉक्टर का बोर्ड बैठेगा पहले वो चार नहीं तीन डॉक्टर का बोर्ड बैठेगा, और तीन डॉक्टर में जो भी यहाँ पर एक तो हमारे दो ट्रीटिंग फिजिशियन होंगे, सॉरी एक ट्रीटिंग फिजिशियन होगा और दो अदर डॉक्टर्स होंगे। लेकिन यहाँ पर 20 साल का एक्सपीरियंस नहीं मांगा, यहाँ पर केवल और केवल 5 साल के एक्सपीरियंस से काम हो जाएगा। तो पहले वाले लॉज के मुताबिक इसको थोड़ा ईज़ कर दिया है, समझ में आ गया। अब यहाँ पर यह हुआ था कि पहले कि 2018 वाला जो जजमेंट था सुप्रीम कोर्ट का, उसमें यह बोला गया था ये जो डॉक्टर्स हैं यही अप्रूवल देंगे कि ये यूथनेशिया देना या नहीं देना है, है ना। तो डॉक्टर्स यहाँ पर बोल देते थे, लेकिन उसके बाद कोई टाइम लिमिट नहीं थी कि कितने टाइम में इसको देना चाहिए, कोई टाइम लिमिट नहीं थी। यानी डॉक्टर्स के अप्रूवल देने के बाद में, इस बोर्ड की साइड से अप्रूवल होने के बाद में लंबे लंबे समय लोगों को वेट करना पड़ता था। बट अभी यहाँ पर इसको और आसान कर दिया गया है। जैसे ही इस बोर्ड का डिसीजन आएगा कि हाँ बिल्कुल यूथनेशिया देना चाहिए, तो 48 घंटे के अंदर अंदर यानी दो दिन के अंदर अंदर उस व्यक्ति का जो ट्रीटमेंट है वो ख़त्म कर दिया जाएगा, उसका ट्रीटमेंट छीन लिया जाएगा, ट्रीटमेंट बंद कर दिया जाएगा, ताकि उसको पैसिव यूथनेशिया दिया जा सके।
यानी पहले टाइम पीरियड नहीं था, अब टाइम पीरियड फिक्स कर दिया गया है। पहले यहाँ पर क्या हुआ करता था कि एक इंसान ना, देखो लिविंग विल, लिविंग विल बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, मैंने आपको पहले बता दिया है। एक इंसान अपनी इंटेंशन से, अपनी खुद की मर्ज़ी से यहाँ पर जान दे रहा है, तो उसके लिए यहाँ पर लिविंग विल होना ज़रूरी है। दूसरा, पहले क्या हुआ करता था, जो डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर है, जो हमारे डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर होते हैं, डीएम साहब होते हैं, इनको पूरी तरह से जो ये बोर्ड बनता था वो बोर्ड बनाना पड़ता था। मतलब कि एक बोर्ड तो डॉक्टर का बन गया, दूसरा सेकंड बोर्ड इन डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर को बनाना पड़ता था, ठीक है। दूसरा बोर्ड ये बनाते थे, उसके बाद और इन्वेस्टिगेट करते थे। बट अब यहाँ पर वो ज़रूरत नहीं है, जो हॉस्पिटल है वही हॉस्पिटल यहाँ पर एक दूसरा बोर्ड बना सकता है मेडिकल एक्सपर्ट्स का, तो वो काम हॉस्पिटल को दे दिया गया है, डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर से यहाँ पर हटा दिया गया है। तो पहले जो रूल्स एंड रेगुलेशंस थे उसके कंपैरिजन में इसको और ज़्यादा ईज़ कर दिया गया सुप्रीम कोर्ट के माध्यम से, ये बात आर्टिकल में बताई गई। तो क्लियर हो गया, छोटा सा आर्टिकल था। नाउ नेक्स्ट आर्टिकल पर आते हैं। अगला आर्टिकल आपको यहाँ पर ये देखने को मिलेगा, आप इसको यहाँ पर एज अ एग्जाम्पल भी यूज़ कर सकते हो। आर्टिकल के अंदर क्या बोला जा रहा है, जो तिहाड़ जेल आपको देखने को मिलती है दिल्ली के अंदर में, उस तिहाड़ जेल में कुछ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जो चीज़ें हैं ना वो यहाँ पे ऐड की जा रही हैं, यानी कुछ नया सिस्टम यहाँ पर ऐड किया जा रहा है, नई नई टेक्नोलॉजीज़ यहाँ पर यूज़ की जा रही हैं। तो तिहाड़ जेल में जल्द ही आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस वाले सर्विलांस सिस्टम यानी निगरानी रखने वाले सिस्टम यहाँ पे लगाए जाने वाले हैं। इवन यहाँ पर बोला जा रहा है 20 आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस कैमराज देखने को मिलेंगे, है ना। फिर उसके बाद में एक कंट्रोल रूम देखने को मिलेंगे, कंट्रोल रूम में कॉलिंग फैसिलिटी होगी। दूसरा, जितने भी इस जेल के अंदर स्टाफ वाले लोग होंगे उनके पास में वॉकी टॉकी होगा। वॉकी टॉकी मतलब आपस में आराम से बातचीत कर सके, कम्युनिकेट कर सके, है ना। मतलब जेल के अंदर जो स्टाफ है इधर से उधर वो सब कम्युनिकेट कम्युनिकेट कर सके, उसके लिए वॉकी टॉकीज़ लगाए जाएंगे। ऑप्टिकल फाइबर नेटवर्क का यहाँ पर यूज़ किया जाएगा, है ना। देन उसके बाद में यहाँ पर बायोमेट्रिक सिस्टम का यूज़ किया जाएगा ताकि जितना भी रिकॉर्ड्स है वो मैनेज कर सकें, यानी कि जो फिंगरप्रिंट्स वगैरह हैं उसका यहाँ पर यूज़ करने वाले हैं। तो ये नई नई आर्टिफिशियल टेक्नोलॉजी का यूज़ किया जाने वाला है तिहाड़ जेल के अंदर में, तो वो चीज़ यहाँ पे बताई गई है। तो आप एज अ एग्जाम्पल यूज़ कर सकते हो कि जैसे अगर आपसे कोई टॉपिक पर आता है लिखने के लिए, जैसे प्रिजन रिफॉर्म्स, जेल के अंदर में कुछ रिफॉर्म्स के लिए, कुछ रिफॉर्म्स को लेकर, कुछ बदलाव को लेकर अगर आपसे आर्टिकल लिखने को आता है, है ना, या फिर कोई मेंस में या फिर एस्से में या जीएस पेपर नंबर 4 एथिक्स में या जीएस पेपर नंबर 2 पॉलिटी में आता है आपसे इस प्रकार से क्वेश्चन को लिखने के लिए, तो आप यहाँ पे एज एग्जांपल लिख सकते हो तिहाड़ जेल ने क्या क्या यहाँ पर चीज़ें मेंशन की हैं, अभी तिहाड़ जेल किस प्रकार से इम्प्रूव कर रहा है, है ना। लेकिन अब आप सोच रहे होंगे क्या इतने बुरे हालात हैं जेल के, तो ओवरऑल हालात क्या हैं जेल के, आओ मैं आपको थोड़ा सा इसके बारे में बताता हूँ, यानी कि आपके पास में कुछ एक अच्छा सा पॉइंट कलेक्ट हो जाएगा आपके एग्जामिनेशन के लिए, ठीक है ना। तो यानी कि आपके मेंस के लिए पूरी तरह से एक डेटा तैयार हो जाएगा जिसको आप एग्जामिनेशन में बहुत बेहतरीन तरीके से यूज़ कर सकते हो। इंडियन प्रिजन के बारे में, यानी भारत के अंदर में जो जेल है वहाँ पे क्या सिनेरियो है, स्टेटस क्या है, इसको समझते हैं। भारत के जेलों में तीन प्रकार की बड़ी बड़ी प्रॉब्लम्स नज़र आती हैं। सबसे पहली प्रॉब्लम क्या है, ओवर क्राउडिंग।
यानी कि जो जेल है ना उसमें कैदी की जो संख्या है वो बहुत ज़्यादा, आप ऐसा कह सकते हो। और इस आर्टिकल में भी इशू ऑफ ओवर क्राउडिंग के बारे में बताया गया है, जैसा आप देख पा रहे होंगे। ठीक है, जेल कम है और कैदियों की संख्या ज़्यादा है, तो एक जेल के अंदर बहुत सारे कैदी हो जाना, इसको हम लोग बोलते हैं ओवर क्राउडिंग। दूसरा यहाँ पे अंडर स्टाफिंग और अंडर फंडिंग। बहुत सारे जेल ऐसे हैं जहाँ पर स्टाफ की बहुत ज़्यादा कमी है और बहुत सारे जेल ऐसे हैं जिनको प्रॉपरली फंडिंग नहीं मिल पाती है, पैसा नहीं आ पाता है, पैसा नहीं आ पाएगा, कोई भी वहाँ पर डेवलपमेंट नहीं हो पाएगा। तीसरा वॉलेंट क्लैशेस, कभी-कभी बहुत सारी यहाँ पर लड़ाइयाँ देखने को मिल जाती हैं जेल सिस्टम के अंदर में। ये तीन मेजर प्रॉब्लम्स यहाँ पे बताई गई हैं, किसको लेकर, इंडियन प्रिजन को लेकर। ठीक है, बात क्लियर हो गई, आगे आते हैं। देन उसके बाद और क्या मेंशन किया गया, फिर ये मेंशन करते हैं कि जब आप लोग प्रिजन स्टैटिस्टिक्स को देखते हो, यानी भारत के अंदर में पूरा का पूरा जेल सिनेरियो को देखोगे, तो 2016 में एक रिपोर्ट पब्लिश होती है एनसीआरबी की, नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो। आपको पता होगा नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो क्या करता है, हमारे देश में कितने कितने क्राइम्स हुए हैं, किस किस लेवल के हुए हैं, कौन कौन सी कैटेगरी में, उसको लेकर सालाना रिपोर्ट पब्लिश करता है। तो उन्होंने 2019 में एक हाईलाइट पब्लिश की है इंडिया के प्रिजनर्स के बारे में, इंडिया के जेल के बारे में, कैदियों के बारे में। और इन्होंने इस हाईलाइट को देते हुए ये बताया कि पहली प्रॉब्लम जो भारत के जेल सिस्टम में देखने को मिलती है वो है अंडर ट्रायल पॉपुलेशन, यानी जेल में जो कैदी है ना वो अंडर ट्रायल वाले सबसे ज़्यादा हैं, यानी ऐसे कैदी जो कि अभी मुजरिम साबित नहीं हुए हैं, केवल और केवल इन्वेस्टिगेशन चल रहा है। तो इंडिया की जो अंडर ट्रायल पॉपुलेशन है ये दुनिया में सबसे ज़्यादा है और यही एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम है। दुनिया में जितने भी कैदी हैं वहाँ पे सब जगह पर अंडर ट्रायल देखने को मिलते हैं, यानी कि अभी मुजरिम साबित नहीं हुए हैं, उनके ऊपर इन्वेस्टिगेशन चल रहा है। लेकिन ऐसी पॉपुलेशन इंडिया में सबसे ज़्यादा देखने को मिल जाती है और यही हमारी सबसे बड़ी प्रॉब्लम है। एक रिपोर्ट ने यह बताया कि साल 2000 अंत तक अगर हम देखें तो लगभग फोर लाख चार लाख तैंतीस हज़ार तैंतीस लोग ऐसे थे जो कि जेल में थे और वो उनमें से 68% केवल और केवल अंडर ट्रायल थे, यानी ऐसे जो कि मुजरिम साबित नहीं हुए बट जेल में हैं क्योंकि इन्वेस्टिगेशन चल रहा है। तो इनमें से 68% मतलब आप कह सकते हो मोर देन 50%, आधे से ज़्यादा इनमें से अंडर ट्रायल पॉपुलेशन वाली देखने को मिलती है। तो इस चक्कर में यहाँ पर यह बताया गया कि कहीं ना कहीं हमें क्या सजेस्ट करता है, अगर ऐसा डेटा हम देखें तो हम हमें ये पता चलता है कि इंडिया में बहुत सारे अननेसेसरी अरेस्ट हो रहे हैं, यानी कि जिनकी ज़रूरत नहीं है उनको भी यहाँ पे अरेस्ट किया जा रहा है। और हमारा जो ये अरेस्टिंग वाला सिस्टम है ना वो इनफेक्टिव है, सही से काम नहीं कर पा रहा है। ठीक है, तो ये चीज़ भी यहाँ पर मेंशन की गई। दूसरा यहाँ पर मेंशन किया गया कि अभी काफ़ी सारे लोग ऐसे भी हैं जो कि अंडर प्रिवेंटिव डिटेंशन है, यानी कि ऐसे लोग जो कि खतरा पैदा कर सकते हैं, उनके ऊपर शक है, उनको यहाँ पे हम लोगों ने डिटेंशन में रख रखा है, कस्टडी में रख रखा है। तो ऐसे लोगों की संख्या भी बहुत ज़्यादा है और पिछले सालों में ऐसे लोगों की संख्या बढ़ी है। इवन जम्मू एंड कश्मीर से सबसे ज़्यादा संख्या बढ़ती हुई नजर आई है, आपको पता होगा, है ना। ना नेक्स्ट आर्टिकल, नेक्स्ट पॉइंट पर आते हैं। देन यहाँ पर उन्होंने मेंशन किया कि अभी भी काफ़ी सारे लोग ऐसे हैं जिनको अपने खुद के जो राइट्स उनके बारे में नहीं पता है। आप देखोगे जो सीआरपीसी है हमारा, उसका सेक्शन 436A, इसके बारे में किसी को जानकारी नहीं है, क्योंकि यहाँ पर बोला यह जाता है कि बहुत सारे जो प्रिजनर्स, जो कैदी हैं ना, वो एलिजिबल हैं, मतलब वो लायक हो चुके हैं, उनको रिलीज़ कर देना चाहिए, छोड़ देना चाहिए। लेकिन देखोगे कि जो एक्चुअली रिलीज़ होते हैं वो बहुत कम होते हैं। इवन साल 2016 में यहाँ पर एक डेटा और निकल कर आता है कि लगभग यहाँ पे बोला गया था पंद्रह सौ सत्तावन यानी 1557 जो अंडर ट्रायल है ना, ये एलिजिबल थे रिलीज़ करने के लिए, इनको छोड़ने के लिए यहाँ पर बिल्कुल तरह से पूरी तरह से लायक थे, इनको छोड़ना छोड़ना चाहिए था, ठीक है ना, अंडर सेक्शन 436A। लेकिन केवल और केवल 929 लोगों को ही रिलीज़ किया गया था, बाकी यहाँ पर जेल के अंदर ही थे, ऐसा यहाँ पर बोला गया। और उनको पता नहीं था इस चीज़ के बारे में, उनके पास में जागरूकता नहीं थी, नहीं तो वहाँ पर इस चीज़ इस मुद्दे को उठा सकते थे और रिलीज़ हो सकते थे। तो ये भी यहाँ पर एक प्रॉब्लम देखने को मिलती है। देन एक प्रॉब्लम जेल के अंदर यहाँ पर यह है, वो है अननेचुरल डेथ, ठीक है ना। पिछले कुछ समय पर अननेचुरल डेथ भी इंक्रीज़ हुई है। 2015 में 115 मृत्यु हुई थी कैदियों की, लेकिन 2016 में ये बढ़कर 231 हो गई थी। फिर उसके बाद में जो रेट ऑफ सुसाइड है प्रिजनर्स की, वो भी इंक्रीज़ हुई है। ये पहले यहाँ पर आप कह सकते हो कि 2015 के अंदर में एक लगभग 77 सुसाइड्स हुई थी और 2016 के अंदर में ये बढ़कर 102 हो गई है, 28% से इंक्रीमेंट देखने को मिला है। देन एक और प्रॉब्लम आती है, वो यहाँ पर यह है कि जो मेंटल हेल्थ प्रोफेशनल्स हैं उनकी काफ़ी ज़्यादा कमियाँ हैं जेल के अंदर में। बोला जा रहा है यहाँ पर कि हमारे पास में जितने भी कैदी हैं, है ना, 2016 में बहुत सारे जेल थे, बहुत सारे कैदी थे, उनके लिए केवल और केवल एक मेंटल हेल्थ प्रोफेशनल देखने को मिला करता था। यानी कि जितने प्रिजनर हैं, इक्कीस हज़ार छः सौ पचास प्रिजनर थे, उनके लिए हर एक के लिए एक सॉरी इतने लोगों के लिए केवल और केवल एक मेंटल हेल्थ प्रोफेशनल हुआ करता था। यानी इक्कीस हज़ार छः सौ पचास कैदी के लिए केवल एक मेंटल हेल्थ प्रोफेशनल, ये एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम थी, है ना। तो ये यहाँ पर बताया गया। फिर उसके बाद में काफ़ी सारे रिकमेंडेशन रिकमेंडेशंस आते रहे, बहुत सारी कमेटियाँ बनी और उन्होंने यहाँ पर अपने रिकमेंडेशंस दिए। उन्होंने बोला कि देखो हमें जेल सिस्टम के अंदर कुछ ना कुछ सुधार की आवश्यकता है, एक इम्प्रूवमेंट की डेफिनेटली बहुत बड़ी आवश्यकता है, ऐसा यहाँ पर मेंशन किया गया था। तो उसको लेकर क्या बोला जा रहा है, आओ मैं आपको थोड़ा सा इसके बारे में भी बता देता हूँ कि जो कमेटियाँ बनी उनमें से सुप्रीम कोर्ट ने कमेटी को अपॉइंट किया था, जस्टिस अमितवा रॉय कमेटी, ठीक है ना। तो इन्होंने यहाँ पर ये अपना सजेशन दिया, रिकमेंडेशन दिया कि सर पहले हमें जेल के अंदर जो ओवर क्राउडिंग वाली सिचुएशन है इसको ख़त्म करना होगा, यानी जो भीड़ आज के समय पर जमी हुई है इसको यहाँ पे रोकना होगा। उसके लिए क्या कर सकते हैं, स्पीडी ट्रायल, यानी कि जल्दी जल्दी केस को देखना चाहिए। पहली बात केस को जल्दी जल्दी निपटाओ, ठीक है। दूसरा, लॉयर टू प्रिजनर रेशियो को इम्प्रूव करो, यानी कि जो कैदी है और उनके लिए जो लॉयर्स हैं इनका रेशियो काफ़ी ख़राब है, ठीक है। आ, हमारे यहाँ पर कमेटी ने यह बोला था कि हर तीस कैदी के लिए एक लॉयर तो होना चाहिए एटलीस्ट, लेकिन ऐसा आज के समय पर नहीं है। बहुत सारे कैदी हैं, लॉयर बहुत कम है। तो इस रेशियो को इंप्रूव करो ताकि जल्द से जल्द यहाँ पर ये केसेस को देखा जा सके। तीसरा, यहाँ पर इस कमेटी ने बोला स्पेशल कोर्ट्स को यहाँ पर एस्टेब्लिश किया जा सके। तो एक स्पेशल फास्ट ट्रैक कोर्ट को बनाओ, है ना, जो कि यहाँ पर जल्दी जल्दी केसेस को देखे और जो छोटे छोटे ऑफेंसेस है वो यहीं पर निपटा दिए जाएँ, इनको ज़्यादा यहाँ पर वेट ना करवाया जाए। इससे क्या होगा, जल्दी जल्दी यहाँ पर कुछ केसेस निपटेंगे और इससे जो ओवर क्राउडिंग वाली सिचुएशन है, जो यहाँ पर भीड़ ज़्यादा जम रही है, उसको यहाँ पर कम कर पाएंगे, ठीक है। ये तो ओवर क्राउडिंग के लिए रिकमेंडेशन दिया गया था। फिर कुछ कैदियों के लिए भी रिकमेंडेशन दिया गया कि कैदियों के लिए क्या करना चाहिए।
हर एक जो न्यू प्रिजनर है ना, इसको यहाँ पर एक फ़ोन कॉल वगैरह अलाउ करना चाहिए ताकि वो अपने फैमिली मेम्बर्स के साथ में एक कॉन्टैक्ट रखे, है ना। ये यहाँ पर बोला गया, एक बार उसको मिलने देना चाहिए सप्ताह के अंदर ताकि वो अपने फैमिली मेम्बर्स के साथ में बातचीत कर सके। देन उसके बाद में एक इफेक्टिव लीगल एड, यानी उसको थोड़ी नॉलेज वगैरह दो, एक अलग से स्किल प्रोवाइड करवाओ प्रिजनर को, एजुकेशन आप प्रोवाइड करवा सकते हो जेल के अंदर में ताकि उसके अंदर एक धीरे धीरे इंप्रूवमेंट हो, है ना। दूसरा यहाँ पे अगर उसका यहाँ पे जो ट्रायल वगैरह है, है ना, जो भी मैटर चल रहा है उसका, उसको वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से भी हम लोग सुलझा सकते हैं। तो ये दो रिकमेंडेशन यहाँ पर आती हैं इस कमेटी की साइड से। फिर उसके बाद में कमेटी ने बोला कि देखो एक और काम करना होगा, वो है वैकेंसीज़ को फिल करना होगा। बहुत सारी वैकेंसीज़ अभी भी खाली हैं, हमारे जेल के अंदर में जो स्टाफ है वो बहुत ज़्यादा कम है, है ना, उनके लिए बहुत सारी वैकेंसीज़ अभी यहाँ पर खाली देखने को मिलेंगी। तो कहीं ना कहीं उनको यहाँ पर जल्द से जल्द भरने की ज़रूरत है, प्रॉपरली स्टाफ को प्रोवाइड करवाने की ज़रूरत है और प्रॉपरली यहाँ पर फंडिंग की ज़रूरत है। तो ये काम हो जाता है तो डेफिनेटली एक छोटा सा इंप्रूवमेंट यहाँ पर नज़र आएगा। देन कुछ कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस भी हैं, यानी कि हमारे संविधान के अंदर जेल को लेकर, कैदी को लेकर कहाँ पर क्या क्या बोला गया है, आओ थोड़ा समझ लेते हैं। तो ये जो पूरा का पूरा प्रिजन सिस्टम है ना, ये हमारा स्टेट सब्जेक्ट है। आपको पता होगा हमारे भारतीय संविधान में सातवें शेड्यूल के अंदर तीन अलग अलग लिस्ट हैं, स्टेट लिस्ट, यूनियन लिस्ट और कंकरेंट लिस्ट। यानी कि जिन जिन के मैटर्स हैं वहाँ पे उन उन अलग अलग लिस्ट के अंदर मेंशन कर रखे हैं। यानी कि कुछ कानून, कुछ मैटर ऐसे हैं जिस पे केवल हमारा जो स्टेट है, जो राज्य है, वही लॉ बना सकता है। कुछ कानून ऐसे हैं जहाँ पे हमारा केवल केंद्र सरकार लॉज बना सकता है। कुछ ऐसे कानून हैं जहाँ पर कुछ ऐसे मैटर हैं जहाँ पर हमारा कंकरेंट लिस्ट के अंदर में आते हैं, यानी कि हमारी राज्य सरकार और केंद्र सरकार दोनों मिलकर साथ में उस पर कानून बना सकती हैं। तो इसमें जो प्रिजन है, ये जो जेल वाला सिस्टम है, ये बेसिकली स्टेट सब्जेक्ट है, है ना। स्टेट सब्जेक्ट के अंदर में एंट्री फोर के अंदर में आता है, एंट्री फोर ऑफ लिस्ट टू, ठीक है। तो यहाँ पे बोला गया जो पूरा का पूरा मैनेजमेंट है जेल का, उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी हमारी केंद्र सॉरी राज्य सरकार की है, स्टेट गवर्नमेंट की है, ठीक है। लेकिन फिर भी जो हमारी मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स है, केंद्र सरकार की मिनिस्ट्री गृह मंत्रालय, इनको रेगुलर बेसिस पर गाइडेंस देना चाहिए और राज्य सरकारों को एडवाइस देना चाहिए, यूनियन टेरिटरीज़ को सपोर्ट करना चाहिए अलग अलग इश्यूज़ में, और इनके सपोर्ट के माध्यम से कहीं ना कहीं हम जेलों के अंदर में सुधार कर पाएंगे, ठीक है। तो इस पूरे आर्टिकल का एक बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन, मतलब ये चीज़ें ना आपको रेडी मिली हुई हैं, एक रेडीमेड पूरा का पूरा कॉन्टेंट है। यानी ऐसे टॉपिक के ऊपर कोई भी अगर सवाल आता है तो आप आराम से यहाँ पर उसकी जड़ को पकड़ कर चल रहे हो, आपके पास में पूरा का पूरा कंटेंट रेडी है, आप बहुत आराम से बिना कुछ सोचे समझे आराम से एक अच्छा आंसर लिख सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट न्यूज़ आर्टिकल पर आते हैं। नाउ आते हैं एडिटोरियल पेज पर। तो दोस्तों आज यहाँ पे कुछ रेलिवेंट एडिटोरियल्स हैं, बहुत डिटेल से हम डिस्कस करने वाले हैं, लेकिन आपको पता होगा हमेशा Editorial Discussion से पहले हम लोग लेते हैं एक मेंस का क्वेश्चन। तो आज का मेंस का क्वेश्चन क्या है पहले उसको देखेंगे, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आज सभी को अटेम्प्ट करना है। अटेम्प्ट क्यों करना है? क्योंकि ये क्वेश्चन बिल्कुल लेटेस्ट UPSC 2022 में मेंस में पूछा गया था, ठीक है। तो इस वजह से सभी लोगों ने इसको अटेम्प्ट ज़रूर से करना है। क्वेश्चन क्या बोलता है? Do you think India will meet 50% of its energy needs from renewable energy by 2030? क्या आपको लगता है कि भारत 2030 तक जो अपनी यहाँ पर आ, एनर्जी नीड्स हैं, जो अपनी यहाँ पर आप कह सकते हो ऊर्जा की ज़रूरत है, एनर्जी की जो नीड्स है, उसका 50% रिन्यूएबल एनर्जी से पूरा कर सकता है, यानी कुछ ऐसी एनर्जी जिससे कोई पोल्यूशन ना हो रहा हो, उसका 50% क्या नवीकर नवीकरणीय ऊर्जा से पूरा कर लेगा? ऐसा लगता है आपको? दूसरा यहाँ पर अगर लगता है तो आपको अपना आंसर जस्टिफाई करना है। दूसरा यहाँ पे बताना है कि कैसे जो हमारी सब्सिडीज़ हैं जो अलग अलग रिन्यूएबल एनर्जी के लिए दी जा रही हैं, है ना, अलग अलग सरकार का सपोर्ट मिल रहा है रिन्यूएबल एनर्जी के लिए, तो ये कैसे हमारे ऑब्जेक्टिव को अचीव करने में मदद करेगा। ठीक है, इस चीज़ को लेकर ढाई सौ शब्दों में अपना आंसर लिखना है। काफ़ी बार हम रिन्यूएबल एनर्जी के बारे में डिस्कस कर चुके हैं, आपको पता होगा, तो एक बार हिंदी में भी रीड कर देता हूँ। क्या आपको लगता है कि भारत 2030 तक अपनी ऊर्जा ज़रूरतों को 50% नवीकरणीय ऊर्जा से पूरा कर लेगा? अपने जवाब का औचित्य साबित करें, है ना। दूसरा यहाँ पे जो सब्सिडी को लेकर आपको पता होगा, जो फॉसिल फ्यूल है ना, जिसको हम लोग जीव जीवाश्म ईंधन बोलते हैं, तो सब्सिडी यहाँ पर आज के समय पर दी जा रही है ताकि फॉसिल फ्यूल से हम रिन्यूएबल एनर्जी की तरफ शिफ्ट हो जाएं। तो इसको करने में क्या हम लोग यहाँ पर इसको कर कर अपना जो ऑब्जेक्टिव है वो अचीव कर पाएंगे? क्या ये चीज़ हमें अपने ऑब्जेक्टिव को अचीव करने में मदद करेगी? आप बता सकते हो। ढाई सौ शब्दों में आंसर लिखना, और आंसर लिखने के बाद में कहाँ पर सबमिट करना है, टेलीग्राम पर जाना, सर्च बॉक्स में लिखना Deepak Yadav education mains group, आपको फुल फॉर्म लिखना है, वो पूरा ग्रुप मिलेगा। उसके अंदर लगभग पचास हज़ार से ज़्यादा लोग जुड़े हुए हैं जो कि डेली बेसिस पर आंसर्स को लिख रहे हैं। आप भी अपने आंसर्स को लिख सककर वहाँ पे सबमिट कर सकते हो। और दूसरी बात, जब भी आप आंसर को लिखकर सबमिट करोगे, एक छोटा सा काम करना, एटलीस्ट सभी लोगों को दो दो आंसर्स रिव्यू करने हैं, केवल पंद्रह मिनट लगेंगे, दो आंसर्स आप रिव्यू कर सकते हो। इससे बहुत सारे फ़ायदे होंगे आपको भी, सामने वाले को भी। आपको कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मिलेंगे जो कि आप अपने नोट्स में इंक्लूड कर पाओगे। साथ ही साथ में सामने वाले के आंसर्स में अगर कोई मिस्टेक होती है तो आप उनको यहाँ पे बता सकोगे कि आपको यहाँ यहाँ पर एक इंप्रूवमेंट की आवश्यकता है। ठीक है, चलो स्टार्ट करते हैं एडिटोरियल को। तो एडिटोरियल हम स्टार्ट करेंगे आज के अपने इस पहले इंपॉर्टेंट आर्टिकल के साथ में। ये जो एडिटोरियल है इसको लिखा है आर के राघवन साहब ने, एक फॉर्मर डायरेक्टर हैं ये of the Central Bureau of Investigation, यानी सीबीआई के फॉर्मर डायरेक्टर रह चुके हैं। तो इन्होंने कुछ चीज़ें मेंशन की हैं, किस चीज़ को लेकर, चार्जशीट को लेकर। चार्जशीट और एफआईआर, ठीक है ना, फर्स्ट इन्फॉर्मेशन रिपोर्ट, इनके बीच में क्या डिफरेंस होता है आज आपको समझ में आएगा। सुप्रीम कोर्ट के अंदर में एक मैटर चल रहा है चार्जशीट को लेकर, उसको लेकर इन्होंने ये पूरा का पूरा डिस्कशन किया हुआ है। आओ समझते हैं क्या है इनका कहना, कॉन्टेक्स्ट क्या है पहले हम इसको समझते हैं, यानी कि आखिरकार इस एडिटोरियल को क्यों लिखा गया, रीज़न क्या है, क्यों है ये न्यूज़ में। क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने रिसेंटली एक केस को देखा और केस को देखते हुए ये बोला कि कोई भी यहाँ पर केस का, कोई भी मैटर की जो चार्जशीट तैयार होती है, आपको पता होगा चार्जशीट ना एक इन्वेस्टिगेशन होने के बाद तैयार होती है। एक पुलिस वाले के पास में पूरा मैटर पहुंचा, अब मान लो उस केस की वो तहकीकात कर रहा है, तहकीकात करने के बाद में जो लास्ट में पूरा का पूरा वो एविडेंस तैयार करता है, पूरा सबूत तैयार करता है, वही हमारा चार्जशीट कहलाता है ना। बिल्कुल लास्ट में, यानी कि सब कुछ इन्वेस्टिगेट करने के बाद में लास्ट में चार्जशीट को तैयार किया जाता है। तो सुप्रीम कोर्ट ने रिसेंटली एक केस को रूल किया और बोला चार्जशीट कोई पब्लिक डॉक्यूमेंट नहीं है, कोई भी पब्लिक डॉक्यूमेंट नहीं है, तो इसको एक पब्लिक एक्सेस पर अवेलेबल करवाना। देखो बाकी बाकी क्या होता है ना, काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन ऑनलाइन वेबसाइट्स पर अपलोड कर दी जाती हैं, जैसे लोगों की एफआईआर वगैरह होती हैं वो ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स पर मिल जाती हैं। लेकिन यहाँ पर बोला गया सुप्रीम कोर्ट के थ्रू जो ये चार्जशीट हैं वो कोई पब्लिक डॉक्यूमेंट नहीं है और इनको अगर पब्लिक में प्रोवाइड करवा रहे हो तो कहीं ना कहीं ये हमारे काफ़ी सारे राइट्स का वॉयलेशन है, तो पब्लिक में इसको अवेलेबल नहीं करवाना चाहिए। वो बात सुप्रीम कोर्ट ने रिसेंटली बोली है, ठीक है, कि आप इनको पब्लिक में नहीं अवेलेबल करवा सकते, आप किसी भी ऑनलाइन वेबसाइट पर इन चार्जशीट को अपलोड नहीं कर सकते, क्योंकि आपको पता होगा चार्जशीट जब अपलोड होती है तो काफ़ी सारे लोग रीड करते हैं, तो पूरा मैटर क्या है वो यहाँ पर वो समझ सकते हैं, सीख सकते हैं उन चीज़ों को। सुप्रीम कोर्ट बोलता है देखो ये कोई पब्लिक डॉक्यूमेंट नहीं है तो इसको यहाँ पर ऑनलाइन अपलोड नहीं करना है। अभी मैं आगे और डिटेल से लेकर चलूँगा राइटर क्या बोलते हैं। उससे पहले आपको समझना होगा कि सर चार्जशीट एग्जैक्टली होती क्या है। ये तो मैंने आपको एक मोटा मोटा टर्म बता दिया था, बट एग्जैक्टली क्या होती है समझते हैं। देखो चार्जशीट को कहाँ डिफाइन किया गया है? चार्जशीट को डिफाइन किया गया है हमारे सीआरपीसी में सेक्शन 173 के अंदर में। तो सेक्शन 173 के अंदर मेंशन किया गया है चार्जशीट के बारे में। चार्जशीट एक फाइनल रिपोर्ट होती है जो कि तैयार की जाती है एक पुलिस ऑफिसर के थ्रू। मैंने आपको बताया था एक पुलिस ऑफिसर और एक इन्वेस्टिगेटिव एजेंसी है जो कि किसी पर्टिकुलर केस को देख रही है, तो अपना पूरे केस की तहकीकात करने के बाद में, इन्वेस्टिगेशन करने के बाद में एक फाइनल रिपोर्ट को तैयार करते हैं वो लोग, जिसको हम लोग चार्जशीट बोलते हैं, ठीक है। तो एक केस हुआ था K Veeraswamy versus Union of India and others, 1991 का ये केस था। इस केस में सुप्रीम कोर्ट ने रूल करते हुए ये बोला कि चार्जशीट एक फाइनल रिपोर्ट होगी, ठीक है, जो कि पुलिस ऑफिसर रेडी करेगा और उसी के बेसिस पर यहाँ पे आगे की कहानी डिस्कस की जाएगी। और इस चार्जशीट को कहीं ना कहीं, यानी कोई भी जो अपराधी है ना, उसके अगेंस्ट में जो चार्जशीट तैयार की जाएगी वो 60 से 90 दिन के अंदर तैयार हो जानी चाहिए, ऐसा यहाँ पर बोला जा रहा है। नहीं तो जिस पुलिस ऑफिसर ने उस व्यक्ति को अरेस्ट किया है वो इलीगल माना जाएगा। तो 60 से 90 दिन के अंदर चार्जशीट को तैयार करके पुलिस ऑफिसर को पहुँचना होगा कोर्ट, ठीक है, ये यहाँ पर मेंशन किया गया है। अगर ये 60 से 90 दिन में चार्जशीट तैयार नहीं होती है तो क्या होगा? तो जो कैदी है ना वो भैया डिफ़ॉल्ट बेल मांगेगा। क्या मांगेगा? डिफ़ॉल्ट बेल। मैंने आपको डिफ़ॉल्ट बेल के बारे में पहले पढ़ा रखा है, याद होगा। वो ये कहेगा कि सर आपके पास में कोई सबूत ही नहीं है, आप तो मेरे खिलाफ इन्वेस्टिगेशन ही नहीं कर पाए, आपको 90 दिन दिए गए, आप इन्वेस्टिगेशन नहीं कर पाए, तो मुझे छोड़ो फिर, है ना। तो वही बेल मांगेगा और उसको छोड़ना भी पड़ेगा क्योंकि आपके पास में कोई भी चार्जशीट रेडी नहीं हुई है। अगर इस टाइम पीरियड में नहीं होती है तो, वैसे ये टाइम पीरियड है तो आपसे क्वेश्चन बन सकता है 60 से 90 दिन में इसको रेडी करना होगा, ठीक है। आगे आते हैं। अब क्वेश्चन क्या है कि चार्जशीट में क्या होना चाहिए। देखो चार्जशीट में एक इंसान का जो नेम है, उसकी डिटेलिंग, उसकी नेचर ऑफ इंफॉर्मेशन, ऑफेंसेस जो अपराध हैं, बिल्कुल सारी डिटेलिंग इंफॉर्मेशन, एविडेंसेस वगैरह सब कुछ रखे जाते हैं, ठीक है। सब कुछ यहाँ पर तैयार करके बहुत सारी इन्फॉर्मेशन उस पर्सन की यहाँ पे रखी जाती है, ऐसा यहाँ पर बोला जा रहा है इस चार्जशीट के अंदर में, ठीक है।
अब सपोज़ यहाँ पर एक चार्जशीट तैयार हो गई तो क्या होगा, चार्जशीट तैयार होने के बाद में क्या प्रोसीजर होता है, चार्जशीट को प्रिपेयर करने के बाद में जो पुलिस स्टेशन के ऑफिसर इंचार्ज होते हैं वो इस चार्जशीट को फॉरवर्ड कर देंगे डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट को, है ना, डीएम के पास में वो ये ट्रांसफ़र कर देंगे और वो इस मैटर को देखते हुए जो चार्जेस हैं वो यहाँ पर फ्रेम कर सकेंगे उस पर्टिकुलर पर्सन के ऊपर। अब क्वेश्चन यहाँ पर यह है कि सर ये थोड़ा थोड़ा एफआईआर जैसा लग रहा है। हाँ, एफआईआर जैसा लग रहा है, लेकिन ये एफआईआर से बहुत ज़्यादा अलग होता है। चार्जशीट और एफआईआर में थोड़ा डिफरेंस होता है। अब थोड़ा समझ लेते हैं कि एफआईआर क्या होता है, ये भी डिफरेंस क्लियर कर लेते हैं। ये जो चार्जशीट वर्ड है ये कहाँ पे मेंशन किया गया है, सीआरपीसी के अंदर सेक्शन 173 में। लेकिन जो फर्स्ट इन्फॉर्मेशन रिपोर्ट होती है, जो एफआईआर, आप एफआईआर दर्ज करवाने जाते हो ना किसी की, तो जब एफआईआर के बारे में बात करते हैं तो ये ना ही हमारे आईपीसी के अंदर कहीं पर है, ना ही हमारे सीआरपीसी में, ना ही इसके बारे में आईपीसी में कहीं चर्चा है, ना ही सीआरपीसी में, ध्यान रखना। तो यहाँ पर एफआईआर के बारे में कहीं पर इतनी चर्चा है नहीं। फिर भी हमारे पास में अगर हम देखें तो पुलिस को लेकर कुछ रूल्स एंड रेगुलेशन है जो कि सीआरपीसी के सेक्शन 154 के अंदर में है, वहाँ पर थोड़ी बहुत चर्चा की जाती है। बट एफआईआर में क्या होता है ना, इसकी फिलिंग की यानी सॉरी इसकी फाइलिंग की अगर हम लोग बात करते हैं तो चार्जशीट तो एक आखिरी रिपोर्ट होती है, मैंने आपको बताया बिल्कुल लास्ट में हम तैयार कर रहे हैं चार्जशीट को, लेकिन एफआईआर फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट है, सबसे पहली रिपोर्ट यहाँ पर एफआईआर कहलाती है। जैसे मान लो यहाँ पर किसी के साथ में कोई अपराध हुआ तो वो पीड़ित जो वो विक्टिम है वो पहुँचेगा पुलिस स्टेशन, कहेगा सर ये ये हुआ है, एफआईआर दर्ज करो, ठीक है। लेकिन ध्यान रखना एफआईआर जब जब दर्ज की जाती है वो कॉग्निजेबल ऑफेंस के लिए दर्ज की जाती है। कॉग्निजेबल ऑफेंस बड़े अपराध, जैसे मतलब कोई रेप हुआ, मर्डर हुआ, किडनैपिंग हुई, इस प्रकार के ऑफेंस के लिए उसको हम कॉग्निजेबल ऑफेंस बोलते हैं। और यहाँ पे ये जो ऑफेंस होता है ना, इसमें एक व्यक्ति को अरेस्ट किया जा सकता है बिना किसी वारंट के। जो नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंस होता है वहाँ पे एक पुलिस ऑफिसर को वारंट चाहिए होता है, उस वारंट के बिना वो किसी दूसरे पर्सन को अरेस्ट नहीं कर सकते। लेकिन कॉग्निजेबल ऑफेंस में बिना किसी वारंट के उसको अरेस्ट किया जा सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर इसी प्रकार से एफआईआर भी फाइल की जाती है। तो एफआईआर में यहाँ पर किसी पर्सन को मुजरिम साबित नहीं किया जाता है, लेकिन चार्जशीट के अंदर सारे एविडेंस होते हैं, वो मुजरिम साबित होता है, ठीक है, उसको बिल्कुल लास्ट में तैयार किया जाता है। एफआईआर में बस खाली यहाँ पर एक कंप्लेंट लिखवा दी है, ठीक है ना, एक कंप्लेंट लिखवा दी है। अब यहाँ पर पुलिस उसकी तहकीकात करेगी, एक्यूज़ को यहाँ पर पकड़ेगी, ठीक है। I hope आपको यहाँ पर ये क्लैरिटी जो है वो मिल चुकी है। एफआईआर चार्जशीट के बीच में क्या डिफरेंस होता है वही चीज़ यहाँ पे बताई गई है, मैंने आपको समझा दिया। तो फर्स्ट इन्फॉर्मेशन रिपोर्ट क्लियर हो गया। अब यहाँ पर एफआईआर को मान लो कोई पीड़ित है, कोई विक्टिम है, या उसके बिहाफ में यहाँ पर उसके परिवार वाले हैं, रिलेटिव्स हैं, जिसने अपराध होता हुआ देखा है, जो विटनेस है, वो सब लोग यहाँ पर उस एफआईआर को दर्ज करवा सकते हैं, ठीक है। अब क्वेश्चन यहाँ पर यह कि सुप्रीम कोर्ट ने ऐसा क्यों बोला कि चार्जशीट कोई पब्लिक डॉक्यूमेंट नहीं है। सुप्रीम कोर्ट क्यों ने क्यों ये बात मेंशन करी है, अब इसको समझते हैं। कोर्ट के अकॉर्डिंग बात करें तो कोर्ट ने ये बोला है कि देखो चार्जशीट पब्लिकली अवेलेबल नहीं होनी चाहिए, पब्लिक में आप अवेलेबल मत करवाओ, ठीक है, नहीं तो जब अवेलेबल होगी तो सबको सबको यहाँ पर उसको रीड कर पाएगा, ठीक है। तो ये यहाँ पर बोला। सुप्रीम कोर्ट बोलता है ये कोई पब्लिक डॉक्यूमेंट नहीं है। तो कहोगे बार बार ये बात सुप्रीम कोर्ट क्यों बोल रहा है, आप देख पाओगे मतलब कई बार बोल चुका है इस चीज़ को।
ये इसलिए इन्होंने एक चीज़ मेंशन की है, वो है एविडेंस एक्ट 1872। जो हमारा एविडेंस एक्ट 1872 है, इसका सेक्शन 74 और 76 का यहाँ पर सहारा लिया गया। सेक्शन 74 यहाँ पे बात करता है, डिफाइन करता है पब्लिक डॉक्यूमेंट के बारे में कि जो भी पब्लिक डॉक्यूमेंट होता है, है ना, कोई भी पब्लिक डॉक्यूमेंट यहाँ पर तैयार किया गया है, उसका मतलब होता है कि आप उसको पब्लिकली अवेलेबल करवा सकते हो, ठीक है। लेकिन जो कॉपी ऑफ चार्जशीट्स हैं, है ना, जो चार्जशीट की कॉपीज़ होती हैं या कोई और दूसरा इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स होते हैं, उसको आप पब्लिक डॉक्यूमेंट्स नहीं कह सकते इस सेक्शन के अंदर में। तो सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पे मेंशन किया कि इस सेक्शन के अंदर में मेंशन किया गया कि भैया जो चार्जशीट तैयार की जाती है एक इंसान की, वो कोई पब्लिक डॉक्यूमेंट नहीं है, और पब्लिक डॉक्यूमेंट नहीं है तो पब्लिक में अवेलेबल क्यों करवाना, वो चीज़ सुप्रीम कोर्ट ने मेंशन की। देन ऐसे यहाँ पर सेक्शन 76 के अंदर मेंशन किया गया है, अगेन वही सेम चीज़ आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है। और ऐसे ही यहाँ पर सेक्शन 75 में देखने को मिल जाती है। सेक्शन 75 भी यही मेंशन करता है कि भाई जितने भी डॉक्यूमेंट्स हैं जो कि यहाँ पर सेक्शन 74 में आप कह सकते हो कि मेंशन किए गए हैं, उनके अलावा जितने भी डॉक्यूमेंट्स होते हैं वो प्राइवेट डॉक्यूमेंट्स होते हैं, ठीक है ना। तो फिर यहाँ पर देखो घूम फिर के सेक्शन 74 76 की बात की जाती है, जो कि यहाँ पर पब्लिक डॉक्यूमेंट्स के बारे में चर्चा करते हैं कि आप यहाँ पर पब क्या क्या डॉक्यूमेंट्स हमारे पब्लिक डॉक्यूमेंट्स कहलाएंगे। तो इसमें चार्जशीट भी यहाँ पर एक पब्लिक डॉक्यूमेंट की कैटेगरी में है, और अगर चार्जशीट पब्लिक डॉक्यूमेंट की कैटेगरी में है तो कहीं ना कहीं यहाँ पर इसको पब्लिकली अवेलेबल नहीं करवाना चाहिए, वो चीज़ यहाँ पर मेंशन की गई है। सॉरी, चार्जशीट यहाँ पर एक पब्लिक डॉक्यूमेंट की कैटेगरी में नहीं आता है तो उस चीज़ को यहाँ पे पब्लिकली अवेलेबल नहीं करवाना चाहिए, वो बात यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने मेंशन की है, ठीक है। ये बात क्लियर हो गई। तो मैंने आपको समझाया, ठीक है ना, एफआईआर और चार्जशीट के बीच में क्या डिफरेंस होता है आपको ये क्लियर हो गया, है ना, क्या यहाँ पर कौन कौन से केस आए थे वो यहाँ पे आपने समझ लिया। लेकिन हमारे राइटर एक चीज़ और बोलते हैं कि देखो यहाँ पर पब्लिक स्क्रूटिनी होना ज़रूरी था, मतलब अगर चार्जशीट पब्लिकली अवेलेबल है ना तो यहाँ पे जो लोग हैं, आप हो मैं हूँ, हम पब्लिक जो है वो आराम से यहाँ पर इस चीज़ को देख सकती है और समझ सकती है कि किस प्रकार से इन्वेस्टिगेशन हुआ है, इन्वेस्टिगेशन के अंदर कोई यहाँ पर ढील ढाल तो नहीं है, इस प्रकार की चीज़ों को यहाँ पर देखा जा सकता है, काफ़ी सारे लोगों के थ्रू यहाँ पर उसको पढ़ा जा सकता है। बट यहाँ पे अगर आप पब्लिक डॉक्यूमेंट को अवेलेबल नहीं करवाते हो तो बहुत सारी प्रॉब्लम्स आने वाले समय पर देखने को मिल सकती है, ऐसा यहाँ पर बोला गया, ठीक है ना। तो यहाँ पर जो इन्वेस्टिगेशन है वो आने वाले समय पर बहुत पुअर क्वालिटी का भी देखने को मिल सकता है। अभी के समय पर पुअर क्वालिटी का इन्वेस्टिगेशन होने से लोगों को डर लगेगा, वो इन्वेस्टिगेशन एक अच्छा करेंगे क्योंकि यहाँ पर चार्जशीट पब्लिकली अवेलेबल होगा, लेकिन चार्जशीट पब्लिकली अवेलेबल नहीं होगा तो इन्वेस्टिगेशन के अंदर भी पुअरनेस बहुत ज़्यादा हो जाएगी, पूरे सही तरीके से इन्वेस्टिगेशन को नहीं किया जाएगा और पब्लिक को इसके बारे में पता भी नहीं चलेगा। तो वो कहीं ना कहीं यहाँ पे प्रॉब्लम्स आने वाले समय पर हो सकती हैं, वो चीज़ यहाँ पे इन्होंने मेंशन की है। आई होप आपको एक क्लैरिटी मिल चुकी है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट एडिटोरियल को देखते हैं। यहाँ पर रेन ऑफ टेरर के बारे में चर्चा की जा रही है। अच्छा, क्या है कॉन्सेप्ट? म्यांमार के बारे में पूरा डिस्कशन किया गया है। अच्छा, आज म्यांमार चर्चा में क्यों आ गया? देखो, म्यांमार को दो साल होने वाले हैं, फर्स्ट ऑफ फेब दो साल हो गए इनफैक्ट म्यांमार को लगभग दो साल हो चुके हैं, वहाँ पर मिलिट्री कू है, यानी तख्ता पलट हुआ हुआ मिलिट्री का राज चल रहा है। लेकिन आज के समय में लोग ना इतने ज़्यादा गुस्से में आ चुके हैं कि आने वाले समय पर कुछ भी हो सकता है। म्यांमार की मिलिट्री की हालत यहाँ पे ख़राब कर सकते हैं लोग, ऐसा यहाँ पर मेंशन किया गया है। तो मैटर क्या है, आओ थोड़ा डिस्कस करते हैं। और यही वाला जो कॉन्सेप्ट है म्यांमार की पूरा आर्मी को लेकर, वो ऊपर मैंने एक पिक्चर भी लगा दिया बराबर में, यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे।
ठीक है, तो म्यांमार की एक लीडर हैं आंग सान सू की। ये जो लीडर आपको दिख रही है ना पिक्चर में, ये लीड क्या करती थी म्यांमार को आज से दो साल पहले, जब से जब तक यहाँ पर ये मिलिट्री का शासन यहाँ पे नहीं था, उससे पहले यहाँ पे एक पॉलिटिकल पार्टी हुआ करती थी, एनएलडी पॉलिटिकल पार्टी। एनएलडी का मतलब क्या है, नेशनल लीग ऑफ डेमोक्रेसी। और ये यहाँ पर उस इलेक्शन को जीती और ये बेसिकली लीड कर रही थी म्यांमार को। ठीक है, तो यहाँ पे आप कह सकते हो 2015 में ये इलेक्शन में जीत जाती हैं, 2020 में भी इलेक्शन के अंदर यहाँ पर ये जीत जाती हैं। लेकिन जैसे यहाँ पर ये 2020 में इलेक्शन में जीतती हैं, उसके बाद February 1 2021 में, ध्यान रखना 1 February 2021 में इनको अरेस्ट कर लिया जाता है। नए पार्लियामेंट में आने वाली ही होती हैं, बस उससे पहले यहाँ पर अरेस्ट कर लिया जाता है, पूरे देश में तख्ता पलट कर दिया जाता है वहाँ की आर्मी के थ्रू। आर्मी ने क्या बोला, मिलिट्री के एलिगेशंस ये है कि इन्होंने यहाँ पर धांधली की है इस इलेक्शन के अंदर में। इलेक्शन में काफ़ी सारी इरेगुलरिटीज़ हैं, इन्होंने बहुत घोटाले करे हैं, उसके बेसिस पर यहाँ पर जीती हुई आई हैं। तो आर्मी ऐसा होने नहीं देगी और मिलिट्री ने पूरी तरह से वहाँ पर कब्जा कर लिया। और आप देखोगे यहाँ की आर्मी ने एक साल की जो स्टेट ऑफ इमरजेंसी है वो डिक्लेयर कर दी और पूरी तरह से यहाँ पर आप देखोगे तब से मतलब हालात काफ़ी ख़राब हो चुके हैं। इवन यहाँ पे आप देख पाओगे ये रहा म्यांमार का पूरा का पूरा मैप, जो कि इंडिया के साथ में एक बाउंड्री को शेयर करता है। इंडिया के अलावा चाइना, लाओस, थाईलैंड, इधर बांग्लादेश आपको देखने को मिलेगा, जिनके साथ में बाउंड्रीज को शेयर करता है। जितने भी एरियाज थे वो सब बंद कर दिए गए। इवन लोगों ने प्रोटेस्ट करना भी यहाँ पर डिसाइड किया कि प्रोटेस्ट करने के लिए लोगों ने यहाँ पर सड़कों पर उतरे, लेकिन लोगों को इतना ज़्यादा मारा गया कि काफ़ी सारे लोगों की अभी तक मृत्यु हो गई है म्यांमार के अंदर में। ठीक है, तो आप इमेजिन करो एक देश की आर्मी अपने देश के लोगों को ही मार रही है, तो ये हालत म्यांमार के अंदर है। तो इमेजिन कर सकते हो किस प्रकार के सिचुएशन वहाँ पर क्रिएट हो रही होगी। तो 1 February 2021 में यहाँ पर क्या हुआ था, ये पूरा का पूरा मामला हुआ था। और अभी यहाँ पर दो साल हो चुके हैं, 1 February 2023 निकल चुका है, सेकेंड एनिवर्सरी यहाँ पर हो चुकी है इस तख्ता पलट की। ठीक है ना, इस तख्ता पलट की। और इस तख्ता पलट के तहत जो आर्मी जनता है, आर्मी म्यांमार जनता है, म्यांमार जनता मतलब म्यांमार की जनता का मतलब है आर्मी, जनता का मतलब यहाँ पर आर्मी है। ठीक है, तो इन्होंने यहाँ पर ये तख्ता पलट किया था। ऑंग सैन सू की को लगातार यहाँ पर आप कह सकते हो कि अरेस्ट में दिया गया और अरेस्ट कर दिया गया और सज़ा के ऊपर सज़ा यहाँ पर इनकी बढ़ती हुई चली गई। ठीक है, जो कि यहाँ पर म्यांमार को एक समय पर लीड किया करती थी। ये बात क्लियर हो गई। तो यहाँ पे जो तख्ता पलट करने वाले मिलिट्री का लीडर आपको जो देखने को मिलेंगे वो है जनरल मिन आंग ह्लाइंग। जनरल मिन आंग ह्लाइंग यहाँ पर यह नाम है जो कि अभी के समय पर इसको लीड कर रहे हैं। इनका कहना यह था कि जो इलेक्शंस हुए हैं उसके अंदर कहीं ना कहीं ऑंग सैन सू की ने बहुत सारे धांधली, बहुत सारे यहाँ पर आप कह सकते हो कि इरेगुलरिटीज़ करी हैं, बहुत सारे यहाँ पर अलग अलग प्रकार के घोटाले करे हैं, जिसकी वजह से यहाँ पर ये जीतती हुई नजर आई हैं। तो यहाँ पे म्यांमार की आर्मी ऐसे होने नहीं देगी और इसी चक्कर में यहाँ पर क्या कर दिया गया, एक तख्ता पलट कर दिया गया। लेकिन आने वाले समय में हालात इतने ख़राब हो सकते हैं कि लोग भी यहाँ पर फिर मारने कटने पर उतर सकते हैं, क्योंकि अभी के समय पर पूरे म्यांमार के अंदर में ह्यूमन ह्यूमैनिटेरियन डिज़ास्टर आ चुका है, लोगों के यहाँ पर बुरे हालात हो चुके हैं।
इवन यहाँ पर मेंशन ये किया जा रहा है कि आप देखो पिछले कुछ समय पर जब से ये तख्ता पलट हुआ है तब से लगभग तीन हज़ार के आसपास जो सिविलियंस हैं वो मार दिए गए हैं म्यांमार मिलिट्री के थ्रू। चालीस हज़ार के आसपास जो घर हैं वो बर्बाद कर दिए गए हैं। वन पॉइंट फाइव मिलियन के आसपास लोग डिस्प्लेस कर दिए गए हैं, एक जगह से हटाकर दूसरी जगह पर पहुँचे हैं वो, ठीक है ना। इवन यहाँ पर बोला जा रहा है यूनाइटेड नेशन के अकॉर्डिंग बात करें तो 17.6 मिलियन के आसपास लोग आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है ना। रफली यहाँ पर ये म्यांमार की एक तिहाई पॉपुलेशन है जिनको ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस की ज़रूरत पड़ सकती है, आने वाले समय पर एक सपोर्ट की ज़रूरत पड़ सकती है। हालात इतने ज़्यादा ख़राब हैं, ठीक है ना। ये लोग अपने यहाँ पर अब धीरे धीरे क्या हो रहा है ना, धीरे धीरे लोगों में गुस्सा बढ़ता जा रहा है क्योंकि हालात इतने ख़राब हैं, सब कुछ बंद है दो साल से, धीरे धीरे लोगों में गुस्सा बढ़ रहा है और वो कहीं ना कहीं अब मिलिट्री के अगेंस्ट में उतरते हुए नज़र आ रहे हैं, ठीक है। हालांकि हमने कई बार कोशिश की है यहाँ पे मैटर को सुलझाने की, बट फिर भी यहाँ पर कोई ऐसा मैटर अभी तक सुलझा नहीं है। तो राइटर ने मेंशन किया है कि देखो हमें ज़रूरत क्या है, हमें यहाँ पर अर्जेंटली एक ज़रूरत यह है कि हम एक डिस्कशन, एक डायलॉग बैठा सकें, बातचीत कर सकें म्यांमार की मिलिट्री के बीच में और दूसरा वहाँ पे जो अपोजिशन पार्टीज़ हैं उनके बीच में। अब लोग डेमोक्रेसी चाहते हैं लेकिन डेमोक्रेसी ख़त्म हो चुकी है, वहाँ पर पूरी तरह से तख्ता पलट हो चुका है, मिलिट्री कब्जा रही है, मिलिट्री रूल कर रही है, है ना। तो यहाँ पे जो डेमोक्रेटिक पार्टीज़ हैं उनके बीच में और ये मिलिट्री के बीच में एक बैठकर डिस्कशन करवाना चाहिए, बातचीत करवानी चाहिए और ये बातचीत करवानी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, वरना म्यांमार में एक हंगामा आने वाले समय पर हो सकता है, लोग यहाँ पर मारने कटने के लिए उतर सकते हैं। तो इसके लिए कुछ इंटरनेशनल प्लेयर्स को यहाँ पे उतरना ज़रूरी होगा, खासकर आसियान देश हो गया, चाइना, इंडिया, इन सबको कहीं ना कहीं यह म्यांमार की मिलिट्री को पुश करना चाहिए कि अपने ओपोजिशन लीडर के साथ में बैठकर बातचीत करें। एक बार डिस्कशन स्टार्ट तो करे, एक बार डिस्कशन स्टार्ट करने के बाद में हो सकता है यहाँ पर कुछ सोल्यूशन निकले, हो सकता है यहाँ पर कुछ बीच का रास्ता निकाल लिया जाए, आपस में मिलकर ये लोग कुछ काम कर लें, है ना। जो लोग आज के समय पर प्रॉब्लम सफ़र कर रहे हैं वो लोग यहाँ पर उस प्रॉब्लम से बच सकें, ठीक है। तो वो चीज़ यहाँ पर इस पर्टिकुलर एडिटोरियल में बताई गई। नेक्स्ट आर्टिकल पर आते हैं तो ये तो हमारे एडिटोरियल सारे के सारे समाप्त हो गए, जो भी इंपॉर्टेंट थे आपको बताया। सैटरडे में सैटरडे में ना टेक्स्ट एंड कॉन्टेक्स्ट आता है और एडिटोरियल का सेकंड पेज भी नहीं आता है, तो आज हमारे काम के आर्टिकल्स खत्म हो गए। अब एक दो छोटे छोटे आर्टिकल्स हैं, फटाफट इनको भी एक बार देख लेते हैं। एक आर्टिकल आपको यहाँ पर ये देखने को मिलेगा, ये क्या बात करता है, ये बात करता है कि देखो अभी हमने रिसेंटली देखा था कि जो इंडिया के सीरप है, है ना, कफ से जो सीरप है उसको लेकर बवाल हो गया था युगांडा में और कुछ देशों के अंदर में, जहाँ पे वो कफ सिरप की वजह से काफ़ी बच्चों की मृत्यु हो गई थी। नाउ यूएस की साइड से एक और यहाँ पर न्यूज़ निकल कर आती है कि इंडिया की कंपनी की आई ड्रॉप, आंखों में डालने वाली जो ड्रॉप आती है ना, ये आई ड्रॉप, ये कहीं ना कहीं यहाँ पर आप कह सकते हो कि प्रॉब्लम क्रिएट कर रही है और पचपन पचपन ऐसे केस निकल कर आए जो कि बहुत बुरे असर कर चुका है लोगों के ऊपर में, और वो इस आई ड्रॉप की वजह से हुआ है। और वो आई ड्रॉप कहीं ना कहीं इंडियन कंपनी ने बनाई है, ऐसा यहाँ पर यूएस का कहना है। तो यूएस का कहना यह है कि जो ग्लोबल फार्मा हेल्थ केयर है, ये इंडिया की कंपनी है, इन्होंने इनकी ये आई ड्रॉप है और इन्होंने अब यहाँ पर यूएस मार्केट से, यानी अमेरिका के मार्केट में जो भी यहाँ पर ये आई ड्रॉप्स अभी के समय पर अवेलेबल है, इनको रिकॉल कर लिया, वापस से मंगा लिया है।
बोला यह गया अमेरिका का जो सीडीसी है, मतलब सेंटर फॉर डिजीज़ कंट्रोल, इनका काम है बीमारी को रोकना, इन्होंने यहाँ पर क्या किया है, इन्फेक्शन को लेकर एक वार्निंग जारी कर दी है और बोला है कि इस ड्रॉप का यूज़ करके कुछ केसेस ऐसे निकल कर आए हैं जहाँ पर लोगों की आंख भी जा सकती है, लोग यहाँ पर जो देख रहे हैं आज के समय पर वो कैपेबिलिटी ख़त्म हो सकती है। दूसरा, यहाँ पर इंसान की मृत्यु तक हो सकती है। बिल्कुल ऐसा यहाँ पर मेंशन किया गया है कि ये कॉन्टेमिनेटेड आर्टिफिशियल जो टीयर है ना, इसका यूज़ करने से आई इन्फेक्शन बढ़ रहा है लोगों में। दूसरा, यहाँ पर ब्लाइंडनेस, अंधे जैसी प्रॉब्लम आ रही है। देन उसके बाद में डेथ जैसी प्रॉब्लम यहाँ पर देखने को मिलेगी। इनफैक्ट यहाँ पर इंसान की जान भी जा सकती है। इस प्रकार की वार्निंग यहाँ पर यूएसए के सीडीसी ने दी है। बाकी अभी इसका इन्वेस्टिगेशन होना बाकी है। इस आर्टिकल की शुरुआत हो चुकी है, आने वाले समय पर ढेर सारे आर्टिकल्स इसको लेकर पब्लिश होने वाले हैं। तो एक वार्निंग इशू यहाँ पर अमेरिका ने जारी किया और जो हमारी कंपनी है उन्होंने ये जो सारा का सारा स्टॉक है यूएस मार्केट के अंदर में वो सब वापस से मंगा लिया, वापस से रिकॉल कर लिया है। चेन्नई की कंपनी है ये ग्लोबल फार्मा हेल्थ सेंटर, जिन्होंने यहाँ पर ये सारे के सारे आई ड्रॉप्स रिकॉल कर लिए हैं। ठीक है, आई होप आपको यहाँ पर ये क्लैरिटी मिल चुकी है। फिर एक और छोटा सा आर्टिकल आपको यहाँ पर बगल में देखने को मिलेगा, ये वाला। अब ऐसे आर्टिकल वन वन लाइनर हैं, इसमें कुछ ज़्यादा खास तो है नहीं, फिर भी मैं आपको बता देता हूँ एग्जैक्टली क्या है। तो हमारा जो इंडियन एयरफोर्स है, इन्होंने अभी यहाँ पर कुछ नए ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट को ख़रीदने के लिए मेंशन किया है। कुछ नए एयरक्राफ्ट को यहाँ पर ये लोग परचेस करेंगे और उसको परचेस कर कर जो पुराने वाले हैं ए एन थर्टी टू उसको रिप्लेस कर देंगे। तो ये बात यहाँ पर बोली गई है। इसके लिए यहाँ पर रिक्वेस्ट फॉर इन्फॉर्मेशन जो है वो जारी कर दिया गया है। कुछ नए मेडिकल ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट को ये परचेस करेंगे और ऐसे एयरक्राफ्ट ट्रांसपोर्ट परचेस करेंगे जिनके अंदर में काफ़ी सारी क्षमताएँ हों, अट्ठारह से तीस टन तक का सामान लेकर वो उड़ सकें, है ना। तो इस प्रकार की चीज़ों को यहाँ पर हम लोग लाने वाले हैं ताकि पुराने वाले एयरक्राफ्ट को हम लोग यहाँ पर हटा सकें। फिर एक और छोटा सा आर्टिकल देखने को मिलेगा यहाँ पर, ये वाला, इसमें कुछ खास नहीं है, अगेन एक लाइनर ही है। जी ट्वेंटी की मीटिंग जो चल रही है इसकी प्रेसिडेंसीशिप भारत के हाथ में, आपको पता होगा। आने वाले समय पर जी ट्वेंटी की एक मीटिंग होने वाली है इंडिया में, जो कि टूरिज्म के ऊपर फोकस करेगी। इंडिया यहाँ पर अपने रूरल टूरिज्म को प्रमोट करता हुआ नजर आएगा, उसके बारे में यहाँ पर डिस्कशन किया गया। देन आते हैं वर्ल्ड सेक्शन पर, देखेंगे दुनियादारी में क्या चल रहा है। म्यांमार का इशू मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले ही समझा दिया था, लेकिन उसके बाद एक आर्टिकल आपको ये देखने को मिलेगा। इस आर्टिकल में बोला जा रहा है कि अमेरिका के ऊपर, यानी अमेरिका देश के ऊपर एक गुब्बारा उड़ता हुआ नजर आया इस प्रकार का। ये गुब्बारा चाइना का स्पाई बैलून है, चाइना का जासूसी करने वाला बलून है, ऐसा यहाँ पर अमेरिका की साइड से बोला गया है। और चाइना ने यहाँ पर इस चीज़ को एक्सेप्ट कर लिया है, बोला कि हाँ बिल्कुल ये हमारा ही गुब्बारा है, हमने यहाँ पर उड़ाया है, लेकिन ये जासूसी करने के लिए नहीं है, ये यहाँ पर वेदर की जांच करने के लिए गुब्बारा को उड़ाया गया है। लेकिन यहाँ पर यूएसए बोलता है कि देखो बिल्कुल ये जासूसी करने के लिए है और अभी तक इसको शॉट डाउन अमेरिका ने नहीं किया है। लेकिन चाइना ये बोलता है कि देखो हमने तो वेदर के लिए उड़ाया है, अगर अमेरिका इसको उड़ा देता है, इस गुब्बारे को शॉट डाउन कर देता है, तो कहीं ना कहीं यहाँ पर अमेरिका, आप कह सकते हो, सही काम नहीं कर रहा होगा, है ना, कि अमेरिका कहने की रिलेशनशिप को ख़राब कर रहा होगा। तो यूएसए ने इसको शॉट डाउन नहीं किया है, बोला है कि चलो देखते हैं, और इसको शॉट डाउन करने से अभी रोक दिया है। बोला कि देखो शॉट डाउन करने से हो सकता है यहाँ पे जो रिलेशन है चाइना के साथ में वो और ज़्यादा बेकार हो जाए, इस चक्कर में शॉट डाउन अभी नहीं किया है। तो यहाँ पर मैंने आपको बता दिया इसके बारे में। साथ ही साथ में जो एंटनी ब्लिंकन है, इन्होंने अपनी विजिट तैयार कर रखी थी कि चाइना के अंदर ये जल्दी विजिट करने वाले थे, लेकिन जैसे ही कल यहाँ पर ये यूएस के अंदर में ये जो गुब्बारा है ये डिटेक्ट किया गया, जैसे यहाँ पर इस जासूसी गुब्बारे के बारे में पता चला तो एंटनी ब्लिंकन ने क्या करा, चाइना विजिट को पोस्टपोन कर दिया। उन्होंने बोला कि देखो अभी हम यहाँ पर नहीं जाने वाले, चाइना को हम कभी बाद में विजिट करेंगे, तो अभी के लिए यहाँ पर इस विजिट को भी पोस्टपोन कर दिया गया है। तो पिछले कुछ समय पर ये इश्यूज़ आए, तो उसके बारे में एक छोटा सा आर्टिकल यहाँ पर देखने को मिलेगा, again no extra information. Then उसके बाद में एक और छोटा सा आर्टिकल आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा, ये वाला। पाकिस्तान अग्री कर चुका है इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के रूल्स एंड रेगुलेशंस को लेकर। तो पाकिस्तान ने यहाँ पर बोला है कि बिल्कुल जो आईएमएफ के रूल्स एंड रेगुलेशंस होंगे उसको हम लोग यहाँ पर अग्री करेंगे आगे, ठीक है ना, और अग्री करना भी पड़ेगा क्योंकि इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड कुछ अमाउंट प्रोवाइड करवाएगा, कुछ पैसा प्रोवाइड करवाएगा ताकि पाकिस्तान अपनी प्रॉब्लम से यहाँ पर निकल सके। तो उसके लिए यहाँ पर कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस होंगे जो कि यहाँ पर पाकिस्तान को फॉलो करने होंगे, वो बात यहाँ पर बताई जा रही है। लेकिन ओवरऑल एक छोटी सी चीज़ यहाँ पर इंपॉर्टेंट है जहाँ से एग्जामिनेशन में आपसे सवाल बन सकता है, वो है इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड। आओ थोड़ा देख लेते हैं आईएमएफ के बारे में क्या है exactly IMF. International monetary fund body को यहाँ पर हमने बनाया था सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद में, दूसरा विश्व युद्ध हुआ था उसके बाद में। और यहाँ पे आप कह सकते हो कि इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड को गवर्न किया जाता है लगभग 190 देशों के थ्रू। तो 190 देश यहाँ पर इसके मेंबर हैं, इंडिया इंडिया भी इसका मेंबर है। तो इंडिया 27 दिसंबर 1945 में यानी देश की आज़ादी से पहले इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड का मेंबर बन चुका था। अच्छा, एक क्वेश्चन यहाँ पर यह है कि इसको क्यों बनाया गया, इसके पीछे का रीज़न क्या है। इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड को बनाने का पीछे का और इसका मेन प्राइमरी पर्पज़ है इंश्योर करना इंटरनेशनल मॉनेटरी सिस्टम के अंदर स्टेबिलिटी, यानी कि भारत सॉरी दुनिया भर में यहाँ पर क्या है, बहुत सारी कंट्रीज़ जब सफ़र करने लगती हैं, है ना, वहाँ पर फाइनेंशियल इनस्टेबिलिटी क्रिएट होती है, तो उन कंट्रीज़ को सपोर्ट करने का काम करता है इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड। तो दुनिया भर में एक फाइनेंशियल स्टेबिलिटी को क्रिएट करने का काम हमारे इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड का होता है। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पर यह है कि जो उसकी एग्जामिनेशन में आपसे कई बार पूछी भी गई है, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड यानी आईएमएफ कई सारी रिपोर्ट्स को पब्लिश करता है। दो रिपोर्ट्स मेजरली आपको ध्यान में रखनी है, एक है ग्लोबल फाइनेंशियल स्टेबिलिटी रिपोर्ट और एक है वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक। तो आपसे सवाल यहाँ पर बन सकता है कि ग्लोबल फाइनेंशियल स्टेबिलिटी रिपोर्ट कौन पब्लिश करता है। कल मैंने आपसे ये क्वेश्चन पूछा भी था, याद होगा, उसको इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड पब्लिश करता है। या आपसे एक तरीके से क्वेश्चन और बन सकता है कि वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक वाली रिपोर्ट को कौन पब्लिश करता है, तो आईएमएफ यहाँ पर इसको पब्लिश करता है। ठीक है, तो इस प्रकार से क्वेश्चंस आपसे प्रीलिम्स के अंदर बन सकते हैं। तो ये था आज का हमारा overall discussion. I hope guys आप लोगों को सारी चीज़ें अच्छे से बेहतरीन तरीके से क्लियर हो चुकी हैं और मज़ा आ चुका है। और पीडीएफ में आज आप लोग इन्फॉर्मेशन निकाल पाओगे आराम से, क्योंकि कुछ मैंने स्टार्टिंग में बता दिया है आपको तरीका कि इस किस तरीके से पीडीएफ से बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन को एक्सट्रैक्ट करना है। तो UPSC का 2019 का सवाल था प्रीलिम्स का, उसको देखकर फिर अपने वीडियो को अंत करेंगे। तो आपसे पूछा यह गया था कि जो कल्याण मंडप है ना, कल्याण मंडप ये एक इंपॉर्टेंट फीचर है हमारे टेम्पल कंस्ट्रक्शन का, ये कौन से साम्राज्य के समय पर, कौन से किंगडम के समय पर था? तो इसका सही उत्तर है option number D, Vijayanagar empire. Vijayanagar empire के समय पर आपको देखने को मिलेगा जो टेम्पल बना करते थे उसमें कल्याण मंडप एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट फीचर हुआ करता था। जैसे मैंने आपको बताया ना, टेम्पल के अंदर में जैसे आगे गेट पर गोपुरम हो गया, बीच में यहाँ पर गर्भगृह हुआ करता है, गर्भगृह यानी कि जहाँ पर मेन डीटी यानी देवी देवताओं को बैठाया जाता है। उसके बाद टेम्पल का पूरा का पूरा ऊपर का स्ट्रक्चर एक प्लेटफॉर्म होता है, ऊपर यहाँ पर पूरा स्ट्रक्चर आपको देखने को मिल जाएगा, जैसे कि शिखर वगैरह होता है। वैसे यहाँ पर कल्याण मंडप भी यहाँ पर एक एरिया हुआ करता था, हॉल वाला एरिया, ठीक है ना। तो ये वाला जो इंपॉर्टेंट फीचर है ये कौन से समय पर टेम्पल कंस्ट्रक्शन में बनाया जा रहा था, तो ये था आंसर नंबर डी, विजयनगर के समय पर एक इंपॉर्टेंट फीचर था। नाउ मिलते हैं आप लोगों से अगले वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।